अध्यक्ष और इस कारशाला के प्रथम आयोजग प्रस्ट्रकॉन कुमार श्रमा जी और इस कारशाला के दूसरे आयोजग और अपने विश्द्याले के जेनेटिक्स और प्लान्ट वेरी विभाग के प्रफसर प्रफिक कुमार श्रमा जी इस कार्चाला में प्रतिभार कर रहें सभी वरिष्ट, प्राध्यापक्त, बंधों और भीनियों अभी जैसे की कुछे सूचनाय वहानुजी ने दी इन सूचनाव में फ़ड़ासा उनकी आवाज मुझे ही कम सुनाई पड़ रही थी फ़ड़ासा अपनी ब्रवस्था बदली है, इसका हम सब को चिंतन करना चाहिए पहले हमने जो अपने आवजन किये थे, उनमें आप सब के लिए ईमेल था और आप सब को कीवर्ड्स ईमेल पे भीजने थे परन्तु अभी उस ब्रवस्था में बदलाव हुआ है और अब आपके पास एक गूगल फॉर्म आता है और उस फॉर्म में आपको अपने सारे डिटेल के साथ साथ वो पांच कीवर्ड्स भरके भेजने है उसरा आभी और इहोंने भानुजी ने आप सब को बताया कि एक वार्षफ गूप भी क्रिट किया गया है मनाया गया है और उस वार्षफ गूप का ज्वाइनिंग इन्वाइट इसमें शामिल होने के लिए एक इन्वाइट लिंक भेजा सब को बेज़ जिसका जिसका नंबर हमारे पास उपलब है उनको भीजा जा रहा है और आपको उस ग्रूप को ज्वाइन करना है शामिल होना है इस रख जैसा भाम जी ने कहा कि आगर आप सुन सकते हैं कि आगर आपको कोई पचास व्यक्ति फोन करें पटे दिन और ऐसे बंधू जिन से आपका पूर का परिशाय ना हो तो व्यक्ति प्रूब असा भीजला जाता है और फोन को एक इट भी नहीं कर सकता है इससे हम सब व्यक्ति बातचीत करने से बचें और जो हमारे पास संपर के अन्य माध्यम है उनके माध्यम सब अपनी बात को रखें आप सब को सब्सक्राइब मिलेगा इसमें यह मैंने कहाता कि यह तो प्वास्तों में ज्यान वर्धन की कारेशाला है यह सब्सक्राइब भी आवश्चक है वो भी प्राप्तर होगा पर उससे ज़्यादा आवश्चक है कि हम सब आजकल के समय में जब हर व्यक्ति को किसिन किसी इलेक्ट्राणिक माध्यम से इंट्वेशन और कम्मुनिकेशन टेक्नॉलजी का प्रियोग करके हम जो इस पढ़ने पढ़ाने के व्यावसाय में हैं पेशे में हैं उसमें हम कैसे आगे बढ़ें सक्षम बनें इसके लिए कारशाला का आयोजन किया गया है और जैसा मैंने सुबसुवा भी कहा था और इससे पूर्शेगवास जीने और मसुजन जीने भी कहा था कि हम सब अपने साथ दो equipment रखें, दो हम अपने पास machine रखें एक में अपने mobile में हम रख सकते हैं, जिसमें हम डाक्षान को सुन सकते हैं और जो वक्ता हैं उनके lecture का हम आनल उठा सकते हैं परंतु इससे अधिक महत पूर्ण है कि हम उनके दिये हुए कारें को करें अब ही आज के अपने वक्ता जो है, उनका भी बहुत रोचक विशह है जिस पर उनका व्याठ्यान होगा ये व्याठ्यान का विशह है Google Classroom हम सब कल से ही बलकि पर्सों से ही चिन्तित हैं ये Google Classroom क्या है और अन्य जिस पकार के हम सब को प्रेटफर्म बताएगे मूडल का या जिनॉमियों का आज इस परकार से वो EL के बारे में बताया गया ये हम सब का सवभाग है कि इससे पूर हमारी जो गारशाला होई थी 15 दिम की उसमें भी एक बहुत ही उत्कृष्ट उद्वोधन प्रक्सासिंग का हुआ था और उस गारशाला के दौरान भी हम सब को हाला कि उसमें एप्लाइड बातें फड़ा कम थी हरनसान एप्रोच से सीखने का कम था उसमें प्रंतु इनका जो विशय था विशिष्ट सिक्षा का स्पेशल एडुकेशन का वो बहुत उत्कृष्ट उद्वधन था प्रक्सासिंग मूलता सिक्षा संकाय के सिक्षा विशय के अध्यता है आपके सिक्षा दिक्षा बनारस हिंदु विशुद्याले में हुई है और अपने जो सिक्षा विशय के अंतरगत जैसे कल अपने इनका व्याठ्यान हुआ था मसोजन जी का तो भी लगता है कि उनका विशय रहा हुगा कमपैर्टिव एजुकेशन बार बार उसका जुक्रिक कर रहे थे इसी प्रकार से प्रवसर रजनी सिंग्जी का जो विशय है उस स्पेशल एजुकेशन है आप लगनव इस्थित डॉक्टर शकूंतला मिश्रा रास्पिये पुनरवास विश्विद्याले में आप सिक्षा संकाय के हेड हैं प्रफेसर हैं और डीन हैं आप भी कूविड उन्निस से पूर्व से ही इस प्रकार से आइसी टी के प्रियोग द्वारा हम ऑनलाइन या डिस्टेंस और ओपन अध्यापन में रथ रह सकते हैं इसके उपर हम किसके करटार के प्रियोग कर सकते हैं इसके बारे में प्रफ्षर सिंग्स का बहुत व्याफक अध्यान है अनुभाव है आप कई फुस्तकों के लेखट हैं, बहुत सारे लेख, व्याख्यान आपके प्रगाशत होते रहते हैं तो अगर प्रफसर सिंग हम से जुड़ गए हूँ, तो उनसे मैं निव्रेदन करता हूँ कि आप अपना व्याख्यान आरम करें, परन्तु हम सब कर लिध्यान रखना जितने प्रतिभागी हैं कि हमको ना तो अपनी स्क्रील शेयर करना है इसकी अभी, ना ही हमको बीच में किसी प्रटार के ऐसी बातें लिखनी हैं जिससे डिस्ट्रैक्शन हो वक्ता का और ना ही हमें कोई ऐसा वीच प्रश्म कुछना है जिसके द्वारा व्याख्यान में कोई व्याधा पड़े हैं हमसों कि प्लास अंत में समय होता है दस पंदर लिट का, उसमें अपनी बात हम कहा सकते हैं अपने जो वक्ता है बहुत सिंपल स्क्स बतार हम सब को सिखा रहे हैं किस करकार से हम अपने चीजों को आपरेट करें तो आप सब आज इस व्याख्यान का आनंद लें गूगल क्लास रूम के बारे में समगने जानकारी और उसका प्योग इस व्याख्यान के लिए मैं सादर मत्रिक करता हूँ प्रफ़सर रजिनी रेंडन सिंग जी को आपका स्वाधत है सर्फ बहुत बहुत नमस्कार बहुत हार्दी कभिवादन और मैं उमीद करता हूँ कि मेरी आवाज आप सभी तक पहुँच पा रही होगी जी जी आपके आवाज बहुत अच्छी आवाज आरे सराथ तो फिर से एक एक अकादमिक अवसर प्रदान करने के लिए मैं बहुत ही आर्दिक आभारी हूँ और समय समय पे आपके द्वारा चौधरी चरल सेंग युनिवरसिटी और आप जितने भी उस युनिवरसिटी के जो वरिष्ट आचारेगन हैं और जितने भी रिसर्चर्चर्ज हैं और जितने भी प्रतिभागी हैं समय समय पे आप लोगों से मुलाकात विविन प्लेटफॉर्म पे होती रहती है जैसा की जो परिच्छा दिया गया उसमें कहा गया की आज जो हम लोग चर्चा करेंगे विमर्श करेंगे वो गूगल क्लास्रूम पे की चर्चा करने से पहले फ्रस उसका एक जो लर्णिंग का जो बैग्राउंड है जो ऑनलाईन लर्णिंग जो है यहाज़ो हम इंट्रनेट के माध्यम से जो हम एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं जहाँ पे वो learning virtual नहीं है learning तो original हो रही है लेकिन जो माध्यम है वो माध्यम एक जो है वो virtual platform है कितनी आश्यरी की बात है कि हम लोग एक दूसरे को physically तो नहीं देख सकते लेकिन image के form में और different जो एक technological devices है उसके माध्यम से हम आपने आपको कितना करीब महसूस करते हैं तो यही एक प्रिष्ट भूमी है online learning का और online learning जैसा कि हम जानते हैं कि कोरोना ने एक नई opportunity दी है इसका जो सबसे better part रहा है कि हमको एक अहमियत पता चला है कि online learning या blended learning या flip learning ये सब जितने भी ये हैं वो किस तरीके से जब हम physically touch में नहीं रहें student के फिर भी हम teaching learning process को complete कर सकते हैं और इसके जो nitty gritties हैं इनके जो basic जो minute details हैं या जो इसके जो dynamics हैं उस dynamics को समझना हमारे लिए बहुत important है क्योंकि हम जानते हैं कि teacher जब तक किसी भी platform को conceptualize नहीं करेगा जब तक उसको अपनी उसके प्रति उसकी अवधारना स्पष्ट नहीं होगी संप्रति जब तक स्पष्ट नहीं होंगे तब तक शायद हम किसी भी platform को बहुत इच्छे तरीके से यूज नहीं कर सकते हैं इसके थोड़ा सा एक हम इसका एक theoretical background लेंगे इसके बाद फिर क्योंकि हमारे पास 3 से 5 का वक्त है तीन पीएम से लेकर के 5 पीएम तर का वक्त है और इसमें हम लोग जो इसके एक theoretical background से लेकर के उसके बाद जो hands-on experiences हैं क्योंकि hands-on experiences से पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि क्या-क्या activities हम कर सकते हैं इसके philosophy क्या है यह क्यों हमारे डिये important है और फिर आप इसको assist कर सकते हैं evaluate कर सकते हैं कि आपके लिए यह कितना मददगार सावित हो सकता है आप इनको किस-किस मकसद से use कर सकते हैं आप अपने colleagues से interaction करने के लिए आप अपने students interaction करने के लिए आप research purpose से एक focused group interaction करने के लिए means क्या की ample opportunities है, ample dimensions हैं जिसके through आप Google Classroom आपको बहुत ही help कर सकता है इससे पहले क्योंकि मैं present करना चाहता हूं कि आप screen को देख पा रहे होंगे और यह लग रहा है कि अब आप लोग screen को हमारे screen को देख पा रहे होंगे, मुझे उम्मीद है जिसमें आज जो हम लोग मेरी आवाज आ रही है जिसमें आप यह रहे है जी सर आवाज आज आ रही है और screen full देख रहा है जी जी स्क्रीन भी देख रहा है जैसे जयसा कि बताया गया कि आज हम लोग Google Classroom के बारे में और Google Classroom बसिकिल एक online learning management system online learning management system का मतलब है कि basically हम computers के माधिम से और internet के connectivity के माधिम से हम student के साथ teacher teacher के साथ student student के साथ एक multi way में हम interact कर सकते हैं और हम जानते हैं कि teaching में communication बहुत important है separation बहुत important है और separation जितनी अधिक प्रभावशाली होंगे उतना ही जो teaching और learning इंपोर्टन्ट रूल प्ले करेगा तो ये एक Google Classroom एक online learning management system है जिसमें एक basic terminology है इसको समझना हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है कि हम learning किसको खहते हैं और management का यहाँ पर क्या मतलब है मालब इस संदर्फ में क्या मतलब है और system से क्या समझते हैं और ये basically online के साथ साथ एक smart mechanism है तो learning का जैसा की मतलब हम समझते हैं कि जो हमारे विभार में जो भी परिवर्तन होता है हमारे behavior में जो भी changing होते हैं और वो external stimulation से जिसका base internal dynamics होते हैं कि हमारे memories हमारे previous experiences हमारे बहुत सारे जो internal dynamics है जो brain based dynamics है जो mind based dynamics है जो मस्तश्क आधारिक जो गतकी है जो मन आधारिक जो गतकी है उसके आधार पे जब हम हमारे behavior में किसी external stimulation के मातलब से किसी बाहे उद्दीपन के मातलब से जब हमारे विभार में जब change होता है तो हम इसको learning कहते हैं और learning के लिए आप देखते होंगे कि हम college level पे, school level पे, university level पे एक conducive environment create करते हैं एक बहुत ही सौहार्दपून बातावरन बहुत ही प्रभाशाली बातावरन हम create करना चाहते हैं क्योंकि वातावरन पे learning बहुत ही ज़्यादा dependent है क्योंकि हम जानते हैं कि software तब तक काम नहीं करेगा जब तक एक उसके supporting hardware में होंगे हमारे लिए दोनों important है जो learner का internal mechanism और जो learning कहा हो रहा है यानि कि कि किस context में हो रहा है वो context यानि कि external environment जो conditions है और जो सामाजिक सांस्कृतिक रिष्टभूमी जो learner का है ये बहुत important है तो learning हम कहते हैं कि जो भी changing in behavior through experience and practice means क्या कि हमें एक बहतर अनभव दिना होगा और बहतर अनभव के माध्यम से और अभ्यास के माध्यम से यदि हम learner के behavior में change करते हैं तो ये learning, इसको हम learning process करते हैं साथ ही साथ ये एक इसमें management क्यों जरूरी दी है क्योंकि हम जानते हैं कि learning को संपन्न करने के लिए learning होने के लिए बहुत सारे factors depend करते हैं जैसे आज यदि देखा जाए आज हम आपके सामने उपस्तित हैं भहते ग्रुप से उपस्तित नहीं है लेकिन हम एक network के माधिन से उपस्तित हैं तो आप मुझे हमारा image देख सकते हैं मैं जो यहां से जो भी fraction of second के difference पे आप हमारी सारी गतिविधी को देख सकते हैं means क्या कि यहां पे एक computer system भी जरूरी है यहां पे internet भी जरूरी है यहां पे जो मेरे communication का जो style है वो भी आपके लिए बहुत important है मेरे द्वारा प्रयोग किया गया जो भाशा है वो भाशा बहुत important है आप जिस भाशा में समझते हैं वो भी बहुत हमारे लिए important है बीच का एक interaction बहुत important है means क्या कि इन सब को हमें manage करना पड़ता है और means क्या कि learning के लिए एक conducive environment create करना वह हुज़ा है क्योंकि जब तक हम एक conducive environment जब तक हम एक प्रभाशाली वातावरन जब तक हम learner के according to अधिगम करता के according to सीखने वालों के according to जब तक हम वातावरन create नहीं करेंगे तब तक effective learning नहीं हो सकती है इसलिए इसको manage करना बहुत ज़रूरी है कि हम इस content को पहले रखें हम चिस तरीके से कैसे content को कैसे start करें कौन से विशह वस्तू को हमें सबसे पहले start करना चाहिए हमें ये बात की एक as a teacher हमें इस बात की जानकारी ज़रूर होना चाहिए कि हमारे जो learner है उनका जो background है जो previous academic background है वो क्या है कैसे है ये जो focus group हैं उस focus group किस-किस area से बिलॉंग करते हैं कि ताकि हम जब example site करें जब हम उदाहरन पेश करें तो उदाहरन पेश करने में हमें उनकी समाजिक सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी का ज्यान अवश्य रूप से रखना चाहिए तो इन सभी चीजों को manage करना पड़ता है और system जानते हैं कि learning अपने आपने एक system है क्यों? क्योंकि इसमें teacher भी involved है content भी involved है इसमें curriculum भी involved है इसमें methods भी involved है इसमें methodology भी involved है इसमें teaching जो supporting materials है वो भी involved है यानि कि teacher का जो soft skill है और जो एक hardware का जो structure है ये सभी important है हमारे लिए यानि कि instructional as well as infrastructure आधार गूत संदचना से लेकर कि जो अनुदेशनात मत या जो अधिगम के लिए या जो सीखने के लिए जो भी important वो चाहिए वो बहुत important है means क्या कि हमको समझना पड़ेगा ये जो learning है उनके जितने भी factors हैं उनके interconnections क्या है ये हमारे लिए बहुत important है और जैसा कि हमने कहा कि ये एक smart mechanism है जो ये Google classroom जो है ये एक online learning management system है क्योंकि ये through online हम teaching learning को संपन्द करते हैं और इसके सारे components को हमें समझना हमारे लिए बहुत आवश्यक है और smart का जैसा कि एक abbreviation जो है उस abbreviation को ये हम समझने की कोशिश करें तो definitely ये एक systematic है ये आपको एक system develop करना पड़ेगा जब भी आप किसी content को design करें या आप learning किस तरीके से प्रभावशाली जो संपन्द करवाना है तो हमें किस किस तरीके से content का जो order होगा जो logical order होगा ये logical order हमारे लिए बहुत important है यानि कि एक ये systematic है और दुसा synergetic है synergy बहुत होना चाहिए ये एक जो एक संबंध है जो learner के बीच और teachers के बीच ये synergetic relationship होना बहुत ज़रूरी है ये वो संबंध होना बहुत ज़रूरी है और जैसे कि M का मतलब mindfulness learner को हम इस तरीके से एक excitement चुकदान करें learning के प्रति एक joyful condition जो है एक उनके ये हस्ते हस्ते अधिगम करना किसी content को unnecessarily बहुत ज़ादा बोज create नहीं करना यानि कि learning without wording बहुत important है तो mindfulness और managed ये बहुत important है और एक मतलब application oriented learner कभी कभी होता है क्या कि हम cable theoretical concepts को जान जाते हैं लेकिन कहा apply करना चाहिए ये हम नहीं जान पाते हैं तो learner को ये ज़रूर हमें एक orient करना चाहिए उसको एक फ्रेरित करना चाहिए ये यदि आपने learn किया है ये learning जो है वो कि socio-cultural perspective में आप इसको किस तरीके से apply करें ये बहुत important है और यही हो रहा है कि जब हम classroom के learning को बच्चा socio-cultural condition में वो apply नहीं करता है वो connect नहीं करता है तो ये जो connecting है ये connecting जो एक component है ये बहुत important है means क्या application oriented होना चाहिए और accurate होना चाहिए accuracy रहना चाहिए means क्या कि हम किस तरीके से कितने समय में हमें क्या learn करवाना है learner की प्रिष्ट भूमी क्या है हम इन समय चीज़ को बहुत accuracy के साथ assess करने की जरूत पड़ती है नहीं तो otherwise हम जानते हैं यदि हम assessment की accuracy नहीं रखेंगे या किसी भी system को जानने की accuracy नहीं रखेंगे तो हमारे लिए ये बहुत ही मुश्किल कारे होगा कि हम learning को प्रभापशाली तरीके से समफन में कर सके इसके अलाबा यदि हम देखें तो जो आर है आर का मतरब result based यानि कि ये जो online learning management system है ये result क्योंकि हम जानते हैं कि जब आप किसी बच्चे का assess करते हैं तो assessment का उसको result सुनने में बहुत मज़ा आता है चाहे आप जिस तरीके से लें लेकिन जब तक आप result उसे नहीं देते हैं तब तक learner में एक excitement बना रखता है means क्या कि result को जानना या result के तरफ से उन्मुह करना हमारे लिए बहुत जरूरी होता है और जब तक हम इसको नहीं करेंगे तब तक शायद learning प्रभावशाली तरीके से संपन नहीं होगा और इसका एक rhythmic होना चाहिए यानि कि learner का जो अंदर का जो rhythm है वो content की content का जो rhythm आप बनाएंगे क्योंकि learner की rhythm को आप change नहीं कर सकते तो हमाई क्या करना पड़ेगा learner की according to content के rhythm को change करना means क्या कि जब हम Google material को organize करेंगे तो उसमें एक rhythm होना चाहिए और rhythm का आधार क्या होगा उसके lay का आधार क्या होगा तो जो अधिगम करता का जो lay है उसके सीखने की जो गति है उसके सीखने की जो lay है उस lay से content को match करना होगा और हम ज़्यादा तर करते क्या है कि हम अपने according to teach कर देते हैं हम कभी भी learner को gaze नहीं करते हैं हम कहते हैं curriculum कौम भी finish कर दे हैं हमने अपने content को finish कर दे हमने अपने syllabus को finish कर दे हैं means क्या यह finishing job नहीं है यह तो एक exciting job है हम इस तरीके से केवल learner को एक excitement लाएं कि ताकि एक बार यदि उसके mental condition में यदि वो बहतर तरीके से एक वाई excitement हो गया तो definitely फिर वो नजाने कितने content को सीख लेगा क्योंकि उसके अंदर ignition बहुत जरूरी है उसके अंदर का जो एक जो एक जो learning को अकर करने के लिए learning के अधिगम को संपन्न करने के लिए जो भी एक environment है या जो भी learner के जो brain को ignite करना बहुत आवश्य है तो इस तरीके से एक रिजल्ट पेश्ट रिदमिक होना चाहिए and time tailored यानि learner कभी-कभी होता क्या है कि जैसे आप आज यह mechanism है learning का अभी चल रहा है workshop के मार्दम से आजम लोग अनुबरू हो रहे हैं लेकिन इसके साथ सथ इसकी recording भी होगी है माल या जाए कि कोई learner ऐसा भी होगा कि अभी उसका कोई और assignment होगा कहीं और hangover की स्थिति में होगा कहीं लगता है कि हमें कहीं और जाना पड़ सकता है फीजिकली आप यहां पर प्रेजंट हैं आप अपने workshop में लेकिन mentally कहीं और absent है लेकिन जब आपकी इक्षा होगी जब यह recorded version है तो आप किसी भी समय में अपनी इक्षा के अनुसार और अपनी अविशक्ता के अनुसार इसको देख सकते हैं तो time tailored बहुत important है time की according to हम ऐसा कर कि जब learner को जब इक्षा होगी तब learner अपनी गती के according को अपनी अविशक्ता के अनुसार वो उस content को access कर सकता है उस content कर उसके पहुंच मन सकते हैं और thematic based होना चाहिए क्योंकि हम जानते हैं कि बिना theme के बिना context के बिना संदर्व के learning संपन होई नहीं सकती है तो यह एक इसका पहले था कि पहले teacher teach करता था अब teaching का नहीं है हमें केवल उसको जानने में मदद करनी है और पहले agile learning process को देखा जाता था कि यह commodity है केवल हमें क्या करना है ट्रांसफर कर देना है instruction देना है लेकिन अब instruction नहीं हमें construction पे बेच हम इस तरीके से online learning material को भी design करें कि ताकि learner को construct कर ने कम आपना है तो हम instructivism से हट करके एक केवल अनुदेशन आधारित जो अधिगम है उससे दूर हट करके हमें एक student शीलता या एक जो निर्मिती बाद है उसके आधार पे हमें चलना पड़ेगा इस learning को यानि कि learning को यदि देखा जाए तो वो एक objective process नहीं हो सकता learning एक subjective experience है क्योंकि each and every learner जो है अलग-अलग तरीके से सीखता है तो हमें देखना पड़ेगा कि multiple engagement रखने पड़ेंगे मिन्स क्या कि आप कभी उसमें वीडियो भी दीजिए उसमें कभी आप text भी दीजिए आप audio versions भी दीजिए मिन्स क्या कि आप जितने अधिक science organs का engagement रखेंगे जितन हमें अधिक multi-sensory approach रखेंगे उतना अधिक वो प्रभावशा लिए तो इसलिए हमें यह important है कि हमें learning को as a subjective experience मानना पड़ेगा क्योंकि हर एक learner जो है हर एक जो अधिदम करता है उसकी रूची अलग है उसकी आविशक्ता अलग है उसकी गती अलग है तो हमें as a teacher होने के ना opportunity दीजिए अवसर दीजिए और आप जितना अधिक अवसर देंगे उतने अधिक तरीके से उसको तरह तरह से उसको अपने अनभव से जोड़ेगा अनभव से उसको connect करेगा और जैसे learner ने connect करना सीख लिया तो आपकी जो आपका प्रयास है वो प्रयास होगा इसलिए जो प mission नहीं हमें देखना पड़ेगा कि मानना पड़ेगा कि जो learner है वो creator है knowledge का और हमें उसके creation में even मदद करनी है क्योंकि हमें हो सकता है कि हम ज़्यादा थोड़ी से हमें हम ज़्यादा more matured हैं उनसे और हम उनको मदद कर सकते हैं कि हाँ ये जो learning path तुमारा है इस path को तोड़ा साथ change कर लोगे तुम बताओ कि इसमें से कौन-कौन से आवशकता है तुमारी तो इसके आधार पर आप उसको different alternatives दे सकते हैं और पिर जो alternative में उसकी रुची हो वो रुची के according to options तो जिसको हम assimilation और accommodation process की कहते हैं तो हमें learner को ये देखना पड़ेगा कि learner assimilate करे और learner उस situation में accommodation है तो ये जो online learning management system है इसमें assimilation और accommodation दूनों के chances हैं दूनों के अंसरवे जैसे एक आज जो हम देखा जाए आज की स्थिती जो है वो आज learner हमीशा high achievement की स्थिती में रहता है result चाहिए उससे result driving है और खास करके इतना competition आपने देखा होगा कि learner एक केवल और केवल जो ये एक शिक्षा का जो ये किस तर हो चुका है वो बहुत ही competitive कितना information oriented हो गया है तो हमें इन सब चीजों को देखना पड़ेगा कि हम कैसे learner को एक real situation में हम लाने की कोशिश करें इस तरीके से हम learner को किस तरीके से केवल memorize करने पे हम focus ना करें बलकि जब हम Google Classroom में बहुत सारे assessment के भी options हैं और आप बहुत तरीके से आप उनको एक critical उनके criticality को उनके जो एक critical thinking को उनके चिंतन को थोड़ा सा एक देखा जाए तो do's and don'ts जितने भी है या जितने भी for and against जितने भी है means क्या कि हमें देखना पड़ेगा कि learner किस तरीके से एक reflective level का thinking कर सकता है क्योंकि केवल memorize करेगा तो केवल वही content जो content आपने सीखलाया है वही content आपके सामने वो रख लेगा लेकिन जब आप एक thought process oriented या thought provoking question उसके सामने रखेंगे तो वो उसका जो अंदर का neural connection है वो connection क्या है कि वो definitely उसमें वृद्धी होगी और learner critically think करेगा तो यह हमारे लिए बहुत important है और यदि देखा जाए तो हमारे लिए बहुत एक आज हम लोग जहां पर है learning जो है पहले था कि time and space bound learning हुआ करता था कि आपको यहीं पर आना पड़ेगा लेकिन आज यहीं देखा जाए तो लर्निंग एनिटाइम एनिप्लेस चाहिए पहले एक teacher centered हुआ करता था आज learner centered है आप देखा आप यहीं देखा जाए तो आप learner को उ कि learning सारी process teacher के लिए नहीं हो रहा है learner के लिए हो रहा है वो यहीं देखा जाए तो वो सबसे active being वो है जिसके लिए यह सारी प्रक्रियां हो रहे है तो उसे learner centered होना पड़ेगा आज textbook यहीं देखा जाए तो वो multimedia materials के रूप में emerge हो रहा है और हम usually देखते हैं कि यहीं बच्च जो original object है वो यदि आप उसे दें तो आपको लगेगा कि बच्चा यदि आप फिल्ड में उसको ले जा रहे हैं यान कि जहां पर multi-medium से आप उसे learn कर वा रहे हैं चाहे वो audio, video, sensory, kinesthetic हो जितने भी हमारे जो जो जितने भी है उनको जितना आधिक involved करेंगे जितने आधिक medium क करेंगे उतना हमारे लिए important होगा, multimedia materials, different rates and styles of learning, multiple access points for learning, means क्या, कि वो यदि देखा जाए, तो वो विद्याले में भी, वो घर पे भी, वो कहीं भी, each and every conditions में यदि उसे learning का, उसे मन हो रहा है, तो कभी भी वो bounded नहीं है, कि हम यहीं पर learn करेंगे, और learning के लिए हम यहीं आना तो इस तरीके से यदि देखा जाए, और personalized instruction, आप यदि questions भी frame करें, तो आप उसमें हर एक level के question को रहे, means क्या कि वो question knowledge level का भी होना चाहिए, वो question understanding level का भी होना चाहिए, और यदि आप question रखेंगे knowledge level का, तो content को भी आपको उसी तरीके से present करेंगे, तो यदि देखा जाए, तो personalized instruction, इस तरीके से एक बहुत important है, और हम जानते हैं, learning जो है, ये तीनों condition में, चाहिए वो learning to know हो, learning to do हो, learning to be हो, learning to live together है, ये four pillars of education है, और इसमें learning के ये चारों पिलर्स हैं, इन चारों पिलर्स को learning में incorporate करना पड़ेगा, कि जानने के लिए सीखना, घरने के लिए सीखना और हम क्या है, इसके लिए सीखना, और हम किस तरीके से एक society में रहें, मिलजूल करके इनके लिए सीखना, तो ये आज demand है, teaching learning का, और हम जानते हैं, ये जो दुनिया है, वो world को as a global village के रूप में आज considered किया जा रहा है, एक वैश्वित ग्राम के रूप में देखा जा रहा है, उस situation में, क्योंकि आज ये देखा जाए, तो population explosion है, information का explosion है, knowledge management होना चाहिए, इन दोनों explosion के इसमें, क्योंकि हमारे पास resources जो है limited है, और हमारे पास information जो explode कर रहा है, और population भी explode कर रहा है, इन दोनों के mechanism में ये देखा जाए, तो एक ICT, एक significant role, क्योंकि पूरा role play नहीं कर सकता है, लेकिन एक significant role play कर सकता है, और हमारे चुकि developmental जो goals भी है, वो multifacets है, क्योंकि आज हम जो एक sustainable development की बात करते हैं, क्योंकि आज यदि देखा जाए, कि शेक्षा व्यवस्था ने, तो हमें खास करके प्रकृती से दूर कर दिया है, और हमें यदि देखा जाए, कि हम resources क को बहुत ही नहीं समझ पा रहे हैं, कि हमारे पास कितने resources का कितना use करना चाहिए, तो हमारे पास एक learning की कुछ इस तरीके के situations भी create करने होंगे, क्योंकि जैसे यदि देखा जाए, तो इतनी population और इतनी विद्याले बढ़ रहे हैं, लेकि यदि देखा जाए, कि यदि हम ICT क प्रिमोट करें, तो कहीं न कहीं एक green technology based है, जहां पर paperless एक हम प्रक्रिया को अपना सकते हैं, और हम यदि paperless कर दें, तो आप ये भी समझ सकते हैं, कि हम कितने जंगल को कटने से बचा सकते हैं, तो ये एक इस तरीके से यदि देखा जाए, तो multifacets developmental goals हैं, और ये definitely जो digital divide को ये ब्रेज करता है, यानि कि यदि content already uploaded है, यदि वो internet facilities है वहाँ पे, यदि सरकार के द्वारा यदि विद्यालेत तक ICT की facilities दे भी गई है, each and every learner के हाथ में, suppose mobile है, तो उसको लगता है कि आप कर लो दुनिया मुल्की में, तो means क्या है, यानि कि आप Stanford University के lecturer का भी, आप lecture सुन सकते हैं, हमारे जो भारतिये विश्विद्याले हैं, भारतिये विश्विद्याले में बहुत जो बड़े-बड़े eminent scholar हैं, आप वहाँ के lecture को सुन सकते हैं, means क्या कि अब ये जो है time and space से related वो bounding अब नहीं है, तो वस digital divide को gap करने में ये एक बहुत important है, जहां कि हम लोगों ने इसको देखा भी कि आज कल चो कि personal और occupational mobility बहुत बढ़ रहा है, लोग एक जिगह से दूसरे जिगह जा रहे हैं, और लोगों का materialistic orientation of life भी हो गया है, education for all campaign चल रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कि education तक सब को पहुंचाना है, इसमें एक technology का कितना बड़ा रोल है, और आज COVID-19 में एक नई opportunity भी है, कि हमने आज चाहे हम physically meet नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन education for all campaign को partially भी success करने में ये बहुत बड़ा rule play कर रहा है, और जो lifelong learning है, इसके लिए तो खैर लिए बहुत ही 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 mechanism है, और ज तरीके से, यह भी देखा जाए, तो 21st century का जो teaching learning process है, वो एक dynamic है, demanding है, और directed होना चाहिए, focused होना चाहिए, क्योंकि ultimately जो एक sustainable learning होना चाहिए for development के लिए, क्योंकि जब तक ये नहीं होगा, तब तक शायद हम बहुतर स्थिती में नहीं कौन सकते हैं, और 21st century का teaching learning process जो define किया जाता है, कि हमें teaching learning को ज्याद से ज्यादा flexible बिनाना पड़ेगा, हमें learners के autonomy को बढ़ाना होगा, उसकी स्वायतता को देनी पड़ेगी, क्योंकि learner जितना ज्यादा एक autonomous होगा, वो उतना अधिक तरीके से सोच सकता है, क्योंकि learner को एक autonomy देना हमारे लिए बहुत आवश्यक ह तो knowledge dissemination बहुत important है, और knowledge dissemination में हम जानते हैं कि technology बहुत बड़ा rule प्ले कर रहा है, इस तरीके से यहीं देखा जाए, हमारे लिए बहुत ही important है, और इस तरीके से आगे जो आप देखेंगे कि classroom की conditions में ICT का interventions तो अब प्रतिक जिगह दिख जाता है, और यहीं नहीं भी दिख रहा है, तो हमें इसको रखने की जरूद पर है, तो इस तरीके से हम लोगों ने समझा कि आज जो teachers का जो role है modern era में, वो optimum use of technology का है, blending of modern and traditional and conventional methods, दोनों के blending का बहुत जरूवी है, क्योंकि आदनिक और जो सानातन जो हमारे जो विधिया रही है, उन दोनों को हमें एक judiciously, एक यह नयायोचित तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, कि mix करना पड़ेगा, teachers का रोल यह है, और उसको collaborative learning पर focus करना पड़ेगा, कि learning एक collaborative process है, जिसमें teacher का student के साथ, student का student का community के साथ, community का teachers के साथ, इन सब का एक बहतर collaboration होना चाहिए, और हमें उस collaborative learning को encourage करना चाहिए, इस तरी long learning को facilitate करता है, तो इस तरीके से एक curricular और pedagogic trends है, मैं इसलिए इसको focus कर रहा हूँ, क्योंकि जब आप Google Classroom के मातिन से जब भी आप किसी भी learner के लिए कोई भी program design करेंगे, तो as a teacher, आपको इन सारे अवयवों को, इन सारे जो factors हैं, उनको ध्यान में रखना परेगा, क्योंकि जब तक आप इसको ध्यान में नहीं रखेंगे, तब तक आप एक बहुत अच्छा classroom create नहीं कर से, तब तक अच्छा content deciding कर से, क्योंकि ये Google Classroom तो है, लेकिन आप जानते हैं, कि classroom बिना content के नहीं होगा, classroom बिना curriculum के नहीं होगा, classroom बिना assessment के नहीं होगा, तो आपको ल तो इस तरीके से यदि देखा जाए तो यह एक का हम यह निर्मिती बाद पे यानि कि अधिगम करता यह हमारा विश्वास है यह रतेक अधिगम करता जो है वो अपनी ग्यान का निर्मान स्वेंग करता है हम केवल उसे मदद करते हैं जो चो अंदर उसकी डिवाइन ध्यानी है यानि कि इस ही को हम कहेते है यह धो आहनो कि अधिक लेर्न जो है एक क कस्तों कि प्रोसेस है नंकि अक्टिक प्रॉसेस है जादा तर इंगेन क्लास्रूमम नीकिके जोंती अधि कर देना है तो इस ते काम नहीं चलेगा यानि कि हमें लटनिंग को इनले उम्हान क्या करते हैं इंडवीजियल की दिगन्यक उक्ति का है. उन पे उनके दिएन डिग्टिक्वाय का ख्याल रहती हैं उनके यह को दृगता indoor dog usar देन है this रखते हैं और व्यक्तिकत जो समानता है उसको भी ध्यान में रखते हैं तो इस तरीके से यह देखा जाए एक constructivist model of learning, democratic model of learning, personalized model of learning, novelty and flexibility in teaching and learning नयापन होना चाहिए और लचीलापन होना चाहिए क्योंकि हम एक ही model में सब को fit नहीं कर सका है तो आप जितना flexibility रखेंगे learning उतना ही successful होगा और हम देखते हैं कि यह एक skill and proficiency based learning होना चाहिए कि हम जानते हैं कि जो ज्यान जब अरजित करेगा तो उसमें कुशलता आने ही चाहिए बिना कौशल के ज्यान का कोई मतलब नहीं होगा तो इसलिए जो learner के autonomy को इंक्रीज करना टेकलोजिकल इंटर्वेंशन को यह करना मल्टी स्किल औरेंटेट करीकुलम मिन्स क्या कि हम उसको एक प्रतिक जीवन के जितने वी तरह के अनुभव हो सकते हैं उनके संदर में कुशलता डेवलोग करना यह हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है तो यह दि देखा जाए तो आज emerging pinch e-learning का है जिसमें students जो है एक social networking का और यह दि देखा जाए तो बहुत सारे गूगल हो Facebook हो Twitter हो WhatsApp हो MySpace हो मतलब जितनी भी तरह तरह के आपने देखा होगा कि आज इतने platform है आज करके जो video conferencing के भी यह दि देखा जाए तो चाहे वो जितची है चाहे वो Zoom है चाहे वो Google Meet है चाहे आपने देखा होगा कि इतनी सारे platforms है अब आपको decide करना है कि कौन सा platform हमारे लिए किस गां का है और किस platform में क्या-क्या features है क्योंकि आज इतीचर आपको यह ध्यान में रखना पड़ेगा तो यानि Google Classroom देखा जाए तो यह एक देखा जाए तो एक बहतर learning management system है जिसमें देखा जाए तो यह एक free wave service है जिसमें जो इसको Google द्वारा दान किया जा रहा है और केवल इसका प्रयोग हम educational institution में training institutions में जिसका यह भी देखा जाए इसके माधिम से हम कोई भी content को create कर सकते हैं इसका सरजन कर सकते हैं और केवल सरजन ही नहीं कर सकते हैं बलकि हम इसे distribute कर सकते हैं और distribution में कर सकते हैं हम learning के learner की need के according to distribute कर सकते हैं तो इस तरीके से distributing और cable creating यानि कि केवल सरजन करना ही नहीं विकास करना ही नहीं content का बलकि distribute करना भी और distribution के बाद उसका grading भी कर यानि कि इसमें इवालवेशन भी आपकर सकते हैं तो इवालवेशन भी एक बहुत important aspect है यानि कि देखा जाए तो एक Google classroom का जो primary purpose है वो क्या है कि हम एक vibrant classroom create कर सकते हैं एक smart classroom decide कर सकते हैं एक paperless classroom develop कर सकते हैं और जहां पर learner अपनी गती के अपनी आवशक्ता के अपने अपने teacher से student से और यदि हम मौका दें तो इसमें हम इवन की उनके parents को different email id के बार दिन से हम उनको भी add कर सकते हैं कि ताकि या एक parents को भी पता चल सके कि एक virtual learning platform पे बच्चे क्या कर रहे हैं और teacher क्या कि इसमें एक अच्छी monitoring process की है तो यदि कहा जाए तो the primary purpose of Google classroom is to streamline the process of sharing files between teachers and trainers गूगल classroom के साथ-साथ एक कहा जाता है कि यह cohesive platform cohesive platform का मतलब यह है कि इसमें हम एक बहुत प्रहुकत का बहुत तरीके का convergence कर सकते हैं मिला सकते हैं और इसके साथ-साथ हम एक multiple platform को हम यह कर सकते हैं तो देखा जाए तो हम documents को integrate कर सकते हैं Google sheets को कर सकते हैं Slides को कर सकते हैं Gmail को कर सकते हैं Google calendar को कर सकते हैं और इस तरीके से यह देखा जाए तो सारे प्रेटफॉर्म को हम एक cohesive तरीके से यूज़ करें जिसमें जिसका main काम है कि student और teacher की communication को manage करें क्योंकि हम जानते हैं कि teaching learning process में communication बहुत important role play करता है आप आपने कोई content आपने upload किया तो आप communicate कर रहे हैं student से student फिर इसको read करेगा student फिर से हमें बतलाएगा क्या हमको यह समझ में आ रहा है हमको यह समझ में नहीं आ रहा है हमको इस content का यह simplification चाहिए means क्या कि आप एक जो एक synchronous communication कर सकते हैं आप एक learner के साथ teacher और teacher learner के साथ learner learner के साथ एक देखा जाए तो multipolar तरीके से वो एक suppression कर सकता है communication कर सकता है तो इस तरीके से देखा जाए तो एक यह बहुत important है कि हम इसमें बहुत platform को integrate कर लेते हैं converge कर लेते हैं मिला लेते हैं और उसके बाद एक effective learning environment create करने की कोशिश करते हैं और student को हम आज करके बहुत ही एक private code के माध्यम से जो automatically आप में suppose कि जब google classroom आपने डाउनलोड किया और जो कि आप जब अपने email को जब आप खोलते होंगे और आपको email खोलने के just आप देखते होंगे कि आपके right hand side में एक icon रहता है उस icon में जो crossbar type के रहते हैं उसको जोड़ी आप click करेंगे जिसको हम आप लोग आगे practice करेंगे उसको जोड़ी आप करेंगे तो उसमें google के सारे services आपको उस icon को जोड़ी आप click करेंगे तो आपको आपको एक अच्छा इंटरफेस देखेगा उस इंटरफेस में आपको जो select करना है आप ले सकते हैं यानि कि google अपने सारे जितने भी communication के लिए प्लेटफॉर्म है चाहे वो audio प्लेटफॉर्म है वीजुल प्लेटफ किसी पेपर के नाम से आप classroom create कर सकते हैं तो वो depend करता है कि आपकी क्या need है और student की क्या need है और किस तरीके से categorize बहतर तरीके से क्या दा सकता है इसको आपको सोचना है तो यह हमारे लिए बहुत important है teachers what teachers can do देकि teacher जैसा कि मैंने बताया कि teacher जो है वो content को create कर सकता है content को distribute कर सकता है साथ ही साथ mark भी assign कर सकता है और गूगल का यदि देखा जाए तो गूगल का अपना एक ecosystem जिसमें मैंने बताया कि बहुत सारे services है गूगल उसके माधिम से हमने suppose Google classroom में एक हमने YouTube से एक वीडियो लिया उसका link हमने copy कर दिया और उसके link जैसे हमने copy कर दिया और share to all कर दिया तो और हमने कहा कि इस वीडियो को आपको देखना है और इस वीडियो का जो है वो brief एक आपको एक इसको summarize करना है या इसका critical review करना है अब आप आप आपने कहा कि critical review रिखिये और critical review करने के बाद आपने क्या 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 को उसको assist किया और आपने उसकी एक grading कर दिया अब वो grading के माधिम से वो देख सकता है कि हमने इस content को कितना learn तो एक assessment जो है एक बहुत बड़ा feedback है student के लिए आप इसके माधिम से भी कर सकते है usually जितने भी इन देखा जाए तो हर एक class का एक separate जो एक separate folder एक create हो जाता है और जो Google Drive से connect हो जाता है और आप जब भी चाहें आप अपने इक्षा के according to जब भी आपको फुरसत मिले जब भी आपको नीड हूँ उसके according to आप उसको access कर से यानि कि student अपने ड्राइव जो जो उसका जो Google Drive है उसके माधिम से और teacher अपने Google Drive के माधिम से इस तरीके से यानि कि इसका जो storing है वो भी इसके अलाबा यदि देखा जाए तो हम केवल ऐसा नहीं है कि जब हम assignment दे सकते हैं तो उसका हम date decide कर सकता है और assignment में भी हम ये भी लग सकते हैं कि ये assignment mandatory assignment है या ये assignment जो है mandatory नहीं है ये non graded assignment है या graded assignment non graded का मतलब है कि हम कोई grading नहीं करेंगे हम केवल हम एक knowledge के लिए हमने share तो इस तरीके से यदि देखा जाए तो हमारे लिए एक बहुत ही important part हमारे लिए हो जाता है कि हम time specific learning को एक संचालित कर सकते हैं तो और यदि due date के बाद यदि learner जमा भी करना चाहेगा तो वो उसमें लिखेगा कि आपने इस due date के बाद आपने जमा किया है उसका फिर assignment वो अ जो उस class को संचालित कर रहा है वो जो teachers है उस पर depend करता है इस तरीके से देखा जाए तो teacher अपने progress को भी monitor कर सकता है और student भी अपने progress को monitor कर सकता है तो दीखे कितना important part है ये teacher को भी एक मिल जाएगा कि हमने जो content develop किया या जो हमने एक lecture खुद का ही lecture record करके हमने google classroom में हमने upload कर और फिर बच्चों को हमने कहा कि आप इस lecture को आप सुनिए और उसके बाद आप बताईए कि आपने क्या समझा और उसके बाद हमने उसी प्याधारित हमने एक quiz develop कर दिया या assignment develop कर दिया या questions हमने डेवलप कर दिये और उसके बाद हमने कहा कि चलिए ठीक है अब आपको ये part करना है तो आप देख सकते हैं कि जो आपने प्रयाज के वो प्रयाज कितना सफ़ल यह हम इसे कर सकते हैं गोगल क्लास्ट्रूम से यह बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका आस्पेक्ट है और इसका यह नहीं है कि केवल लैप्टॉप के माद जिम से या किसी वेब ब्राउजर क माद जिम से बलकि आप मोबाइल से जाए वो एंड्रॉइड हो चाए आइफून यानि कि जो आई ऑपरेटिंग सिस्टम है और एंड्रॉइड दूनों पे आप इसको रन करने की इसमें पोटेंशल तो आप गूगल प्ले स्टोर में जा करके आप गूगल क्लास्रूम को आ आप कर सकते हैं क्योंकि यह बहतर होगा कि क्लास्रूम करने से पहले आप जितने भी लर्णर के पॉन्टैक्ट नंबर हैं चाहिए उनकी इमेल आईडी वो आपके पास रहना चाहिए ताकि आप एक बिटर कमिनिकेशन और आप एक दम बिलकुल एक एक कमिनिकेशन कर सकते ह एक आप मोबाइल के थू भी और वेब ब्रॉजर के माधिन से भी यानि कि देखा जाए तो डिक्स्टॉप और लैप्टॉप के माधिन से भी आप इसको संचालिक कर सकते हैं तो यह देखा जाए तो गूगल क्लास्रूम एज स्मार्ट क्लास क्यों जैसा कि यह पूर में भ तो गूगल शीरिस, लूगल स्लाइड जूमैल सबको एक सात करके हम क्लास तो यह देखा जाए तो यह Serip और लैपरियर सिस्टम जयता है यानि कि एक यह देखा जाय? तो यह एक री लर्निंक को भी पिपरवाइट करना है जो यह दिक आई तो लनर के लिग कि इतना यदि learner ने भी कुछ content share किया है, तो वो दोनों के लिए किसी भी समय में उसकी usability रहती है, तो आपको hard copies जो भी होते हैं, उनको सम्हालना कितना मुश्कुल होता है आपके लिए, तो ये भी एक वहतर ये है, Google Calendar, इवन कि Google Calendar को आप ये कर सकते हैं, कि आपको कब कौन सा lecture होगा, या कौन सा lecture कब upload होगा, इवन कि इसमें यदि देखा जाए तो Google Classroom में, आप convergence के model पे आप directly एक webcasting भी कर सकते हैं, या आप एक direct, जो जिस तरीके से अभी हम लोग Google Meet के थूँ कर रहे हैं, तो Google Meet का आपने link लिया, और आपने Google Classroom के उस notification वाले उसमें या say to something उसके column में आपने उस copy को आपने पेस्ट को आपने पेस्ट कर दिया, और फिर वहां से आप learner से आप physically, ओनलाइन के मादिन से आप communicate कर सकते हैं, कि आप video जो एक communication है, जो online communication है, यानि कि आप जो एक virtual communication है online के मादिन से जैसे अभी हम लोग कर रहे हैं, तो वैसे भी आप Google Meet को Google Classroom में converge करके आप आसानी से कर सकते हैं, यानि कि दोनों process हो सकता है, आप एक Google Classroom को आप चाहें तो बिना direct communication के भी आप कर सकते हैं, means कि आप जब नहीं, आपको जब फूर्सत मिला, आपने content को upload कर दिया, फिर learner जब भी उसको access करेगा, learner को मिल जाएगा, फिर आपने कहा कि advance में, कि आप लोग इतने बज़े ready रहिएगा, हम लोग online हो जाएंगे, और online फिर हम लोग आपस विमर्श करेंगी, कहां पे किसको क problem, यानि कि convergence के model पे आप इन सारी गकिविधी को अंजाम आप दे सकते हैं, तो इस तरीके से देखा जाएं तो Google calendar का हम बहतर यूज कर सकते हैं, यानि कि कौन सा due date होगा, due date के आधार पे हम अपने सारी activities को organize कर सकते हैं, और student can be invited to classroom, through the institution's database, institution में database already रहता है, और आप भी जब communicate करने की कोशिश करेंगे, तुमका database आप को रखना ही पड़ेगा, तो चाहे private code के मात दिन से, क्योंकि each and every जैसे ही आप Google classroom को download करेंगे, या आप अपनी Gmail account से जैसे ही Google classroom को access करने की कोशिश करेंगे, तो प्रते class का एक private code आ जाता है, और वो private code आपको share करना हो, आप अपने student के साथ आप share करेंगे, और फिर student को वो invitation जाएगा, फिर वो उस invitation को student accept करेंगा, और फिर इस तरीके से आप student को join करवा सकता है, तो इस तरीके से एक आप personal level पे भी और school या university एक system के level पे भी इसको use कर सकता है, तो each class created with Google classroom creates a separate folder in the respective users Google drive, जैसे हमने कहा कि teachers, जड़ी कुछ भी content create करता है, और उसको upload करता है, तो उसके Google drive में जाकर के वो store हो जाता है, और student भी इस तरीके से जब कुछ material share करता है, तो वो उसके drive में चला जाता है, और फिर हम दूनों के उसको हम देख सकते हैं, जब वो share कर दिया जाता है, और इसका जो सबसे बेटर पार्ट जैसा कि कहा, कि आप जैसे एक teacher है, तो teacher के लिए assignment देना बहुत जबरी होता है, और देखा जाए कि आज जैसे COVID-19 के बाद विश्विद्याले physical examination के लिए करने के लिए हिमत नहीं जूटा पा रही है, क्योंकि physical जैसे ही contacts बढ़ेंगे, यह pandemic situation और भी विख्राल रूप धारण कर लिए, तो यह एक यदि बहतर learning management system को यदि develop किया जाए, और assignment को develop किया जाए, असमें एक pain assignment का भी है, उसमें quiz का option है, उसमें questions के options है, उसमें इतनी सारे options हैं, कि आप able, यदि उसको successfully, आप assignment को create कर लेते हैं, तो आप student को आसानी से आप assist कर सकते हैं, उसको evaluate कर सकते हैं, तो इस तरीके से यह एक collaboration है, teacher and student के बीच, student and student के बीच, और एक sharing document का या sharing content का एक बहुत ही जवर्दसता medium है यह, और हम जानते हैं, कि उसके बाद जैसे ही student submit करेगा, या हम कोई content को submit करेंगे उस पे, तो student जैसे ही उसको पढ़ेगा, उसको read करेगा, उसके बाद उसको जैसे response करेगा, तो उसकी grading भ कर सकते हैं, वो depend करता है, या आप formal situation में grading करें, या आप informally capable learner को feedback दें, कि आप अभी इस level पे यह है, यानि कि summative evaluation के लिए, और देखा जाए, तो एक formative evaluation के लिए, जिसको CCE भी कहता है, comprehensive and continuous evaluation के लिए भी, आप यह assignment का use कर सकते हैं, जो कि एक बहुत वंदरफू इसका application है, means क्या कि teachers may use a file that can then be treated as a template, so that every student can edit their own copy, and then turn back in for a grade, instead of allowing all students to view, means क्या कि आप personal communication भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है, कि आप यदि कोई content डालेंगे, तो सारे student को visible हो, यह teacher पे depend करता है, और वो student पे यह करता है कि यदि उसको private message डालना चाहता है, कि ताकि उसके लिए कोई embarrassment ना, क्य हम जानते हैं कि कभी-कभी student भी होता है, वो अपने response को या अपने answer को दूसरों को share नहीं करना चाहता है, वो कि वो teacher के साथ share करना चाहता है, यह क्योंकि एक human tendency है, क्योंकि आप अपने teacher के साथ ही, आप अपनी समस्या को बताने की कोशिश करते हैं, आप दूसरों के साथ अ कर सकते हैं इस्टूरेंट के लिए विब्रिक कर सकते हैं किस तरीके से आप असेस्ट करो आप किस तरीके से एवालुएट करें असेस्मेंट और कर सकते हैं कि किस तरीके से हमारे इसीडियर करने जा रही तो आप रयूबरिक कर सकते हैं आसेस्मेंट की ताकि पहले से Spotify की इस तरीके से शाटे हैं कि आप अजय बाइंक क susreiben का आप ईश्तूर आप और आप गेम डिफाइंड नहीं कर सकते हैं और रूल डिफाइंड नहीं कर सकते हैं तो इसलिए गेम स्टार्ट करने से पहले आपको रूल डिफाइंड करना है तो इसके लिए एक इंपॉर्टन पार्ट यह है कि आप ग्रेडिंग कर सकते हैं ग्रेडिंग के डिफेंड रोगिं के वह learner केवल आपो कोई टास्क, परिक्थे टास्क कि अपूरीटास्क के नीए को अनॉंसमेंrzy हो so तो अनॉंसिमें करते हैं। अ MARY अनॉंसिमें। तूवस पिससिति में अबलिबल है और स्टुडेंट के आपनी प्राब्लम को शेर कर सकता है कि यदि आपनी ये अनॉंस किया है तो आज हमारे साथ ये डिफिकलिटी है तो टीचर उसको उसको कंसीडर भी कर सकता है है कि हाँ यदि चलू की कहा कि यदि मिजर्टी अफ इस्टुडेंट के साथ आज किसी पर्टिक्लर डेट में असेस्मेंट में कोई प्राब्लम हो रहा है तो दूसरा डेट कर सकते हैं तो मिल्टीपल यदि देखा जाए तो टाइपस अफ मीडिया फ्रम गूगल प्रडुक् वन या मेनी के साथ जीमेल के थ्रू भी आप इंटराप्ट कर सकते हैं वो फैसलिटीज आप उसमें अल्रीड अबलेबल है और जैसा कि आपको कहा गया था क्लास्ट्रूम कैन भी एकसिस्ट ऑन वेब और वाया दे एंड्राइब और जो आई ऑपरेटिंग सिस्टम है क्ला रिपॉर्ट को देखें कि स्टुडेंट में जो असाइनमेंट जमा किया है वो कितना और इसनल है कहीं से वो कट पेस्ट कॉपी तो नहीं कर दिया है तो यह आप इसको भी चेक कर सकते हैं तो जी स्वीट फॉर एड्यूकेशन जो एक फ्री वर्जन है उसमें कम से कम आप त्री असाइनमेंट का आप रिपॉर्ट ओरिजनलिटी का रिपॉर्ट ले सकते हैं कि सुरिंट ने जो यह जमा किया है वो कितना और इसनल है और जो इसका यदि देखा जाए जी स्वीट इंटरप्राइज फॉर एडुकेशन गे पेड वर्जन उसके माध्यम से आप अवारा में कहते हैं कि कहीं का कंटेंट बचे कहीं लिफ कर लेता है और और कहते हैं कि हमारा है तो आप इसको भी जो कर सके हैं इसकौ मेरिजिनलीटी रिपॉर्ट का कृशचा sinisterउक्ति तो अव्मर्टी ये esse पॉर्टषम आप शक्यां अपर्षम से समेद गयरिडों जजम जो भी citation बच्चे ने नहीं लिखा है, तो यह flag कर देगा, source material बता देगा कि यह exactly content बच्चे ने यहां से lift किया है, और यह इस गत्ती का contribution, यह इस गत्ती का intellectual property राइज है, यह इस गत्ती का इसका एक copyright, तो इसको एक train क्या जा सकता है बच्चों को, किस तरीके से citation देने में honesty रह report, allowing them to verify the academic integrity of the students, क्योंकि academic integrity, जो है, academic जो शुचिता है, academic शुचिता का होना बहुत आवश्यक है, और इसको हम यह कर सकते हैं, और archive course है, means क्या, यदि देखा जाए, तो यही, suppose कि आपको लग रहा है कि वो class जो है, अब समाप्त हो गया है, और आपने suppose कि 20 days या 30 days या something, आपने किसी particular subject के साथ आपने उस class को यह किया है, आप उसको अपने archive में रख सकते हैं, और इसका benefit क्या होगा, कि आप उसको फिर से restore कर सकते हैं, कि ताकि यदि आपको आपके साहने कोई दूसरा batch आए, तो आप इसी तरीके से आप उसी format पे आप उसी content को reuse कर सकते हैं, यानि कि इसका reusing facilities भी है, जो आपके मेहनत को बचा सकता है, आप उसको contextualize कर सकते हैं, बड़ा सा re-modify कर सकते हैं, इस तरीके से देखा जाए, तो classroom allows instructors to archive courses at the end of a term for a year, semester and यदि है, तो आप यदि आपको लग रहा है कि जिस classroom को इस तरीके से आप इसको archive कर सकते हैं, और when a course is archived, teacher and students can view it, but won't be able to make any changes to it until it is restored, जब तो इसको restore निए क्या जाएगा, और इस तरीके से mobile applications जैसा कि मैंने बताया ही आपको, कि Google Classroom mobile apps introduced, किया गया January 2015 में, और जो कि iPhone में भी और जितने भी Android devices हैं, वो समय already इसको आप download कर सकते हैं, और इस तरीके से जिदी देखा जाए, तो जो G Suite for Education है, वो समय हैं, एक यह बहतर option है application से, तो यदि इन टोटो यदि हम इसे conclude करें, तो लगता है कि यह एक पेपर्लेस classroom को एक प्रमोट करता है, यह जितने भी Google के जो products हैं, वहां तक यह हमारी access को अना लेता है, और उसके beyond, यह कोई और दूसरा link भी आप share करना चाते हैं, या आप दूसरा कोई आप इस तरीके से आप यह कर सकते हैं, वो भी आप इसमें कर सकते हैं, और instant collaboration हो सकता है between teachers and students, आपको लग रहा है कि एक ही classroom में हम 3-4 teacher को बुलाएं, तो आप teacher को भी add कर सकते हैं, और आप YouTube देखा जाए, तो आप केवल और केवल, जो multiple teachers एक अपने specialization के according to इसमें से जूर सकते हैं, और एक यह बहुत interesting kind of teaching होगा है, तो एक teacher to teacher, एक teacher के साथ साथ बहुत सारे teachers को हम add कर सकते हैं, और even student को तो हम add कर सकते हैं, यह यानि कि बहुत ही simple to setup है, और यह money वी saving है, और for teachers being able to better track as a student progress, यह एक यह देखा जाए, तो Google Classroom का एक important aspect है, यह इसमें यह हम देखें, तो हमारे लिए एक बहुत important part यह है, अब हम यह समझें कि यह Google Classroom को किस तरीके से हम download करें, Google Classroom को हम किस तरीके से यह करें, तो हमारे लिए बहुत important यह है, यह देखा जाए, तो आप सभी जितने भी आपके पास, जिनके पास mobile हूँ, वो play store में जाकर के आप Google, यह जो classroom है, classroom में यहां से आपको हमारा screen दिख रहा होगा, जिसमें अभी मैंने आपको देखिए कि just, मैंने एक icon को click किया है, जहां settings के just बगल में और जो हमारा image जहां पे एक iconic image दिख रहा है, उसके बीच में जो यह Google Apps का जो भी एक icon है, उस icon को जिदे आप click करते हैं, तो आप Maps, YouTube, यह Play Store है, यह News, Gmail, Google Meet, Contacts, यह मुझे लग रहा है कि आप screen देख पा रहे हैं, हलो, जी, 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 जी ना रहा है, ओके, तो इस तरीके से यदि देखा जाए, तो आप इस Google Classroom को, इस app को, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप यहां से जा करके, और आप यह देखिए कि इसका जो यह icon है, यह देखिए, एक यह जो, यह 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 का कवर का यह एक boundary line है, और उसके बीच में एक white color का teacher का symbol है, और उसके बदल में student का, इस तरीके का icon डेबलग किये गए है, तो यह classroom का जो एक यह है, आप इसको यदि आप download करेंगे, और इसको यह आप activate करेंगे, तो जैसे ही मैं इसको suppose कि, इसको मैं click कर रहा हूँ, तो देखिए कि अब यह देखिए, क्योंकि जो मेरी account पे जो हमने create किया हुआ है, अब आपको दिख रहा होगा, कि हमारे जितने भी जहां मैं class लेता हूँ, यहाँ पर suppose कि M.Ed. Special का class या फिर B.E. Education का class या फिर आप लोगों के लिए गूगल classroom पूरेंट, यदि एक दू से पूछा जाए, कि आप लोगों में से कितने लोगों ने, चाहे हो mobile से, या Google, अमाले Google Play Store से आप लोगों कितने ने गूगल जो classroom है, उसको आप लोगों ने download कर लिया, और उसको activate कर लिया, कितने लोगों ने कर लिया है? आप लीज सभी अपना done लिख के chat बास में भीजिये अपना, सरको chat बास में भीजिये, done लिख के, done, done, done. काफी, काफी, जैसे डॉक्टर रीना, डॉक्टर अखिलेश, अन्जू गुक्ता जी, गीता चौधरी, काफी लोगों ने डंडन करके मैंने कर लिया है, बहुत बढ़िया, classroom activated already, डॉक्टर अम्रिता चौधरी, काफी लोगों ने कर लिया है. Yes, I am using it presently, okay, fine, fine, बहुत बढ़िया, तो इस तरीके से यदि देखा जाए, तो आप इसको, अब आप यह देखिए कि, अब यहाँ पर मैं suppose कि, इको मैं कुछ लिख रहा हूँ कि, आपको बताया कि यदि आप अपने student को, जो आपने classroom create किया गया है, तो प्रते class का एक code होता है, वो code आपको share करना पड़ेगा, थूँ email के थूँ, या थूँ WhatsApp के थूँ, बच्चा क्या होगा, कि जैसे ही Google को यह करेगा, उसमें एक plus का option आता है, उस plus में, create class, जैसे ही आपको Google Classroom को, जैसे आप download करेंगे, उसमें दो option आएगा, create class या join class, तो यदि आप कहीं student के रूप में, या participant के रूप में, तो आप even join करेंगे, और यदि आप कोई create class, या teacher के रूप में create करना चाहते हैं, तो आप create करेंगे, जैसे आप class create करेंगे, तो प्रती एक classroom का अपना एक class code, और उस class code को आपको share करना पड़ेगा participants, और फिर जैसे ही आप share करते हैं, student फिर join करते हैं, और उसके joining के बाद, आपको उसमें यदि देखा जाए, तो जैसे आप join करवा देंगे उनको, तो आप उसके according को, आप पहले से एक यदि देखा जाए, तो ए यह पता चलिए कि कितने लोग ऐसे आपके dashboard पे दिखेगा कितने लोग जुड़ गाए हैं, लेकिन आप एक normal communication बहुत स्टार्ट कर देखें, ताकि student के comfort, student का आपकी स्कीनटेड़ ही है, करें प्रिणे मिला करें सुनिगर्बा है, सल्टेन खाया है, सुनिगर्वा शै किक यह हैmor थे कितना आपके graod बिल के खिने ट्लिगेुड़। स्क्रीन शेयर हो रहा है? सर बहुत चुटा दिख्राइब है, क्लियर नहीं हो रहा है Okay, okay One minute One minute Sir, अभी दिख्राइब स्क्रीन दिख्राइब ना? यह अब दिख्राइब गूगल क्लास्वूम Yes, Sir, दिख्राइब Okay, fine तो यहाँ पे देख्ये कि अब आप इसका जो सबसे important part है कि जैसे आपने कर लिया तो class code आ जाता है class code आपको share करना पड़ेगा यह class code तभी होगा जब आपने classroom को create किया है जब classroom join करना होगा तो किसी दूसरे से कोई जो teacher होगा या main presenter होगा वो आपको class code शेयर करें तो यहाँ पे जो जैसे मैंने इसका नाम रखा है जैसे आप लोगों ने डाउनलोड किया होगा उसमें बहुत सारे detail आपको मांगे उसमें preliminary detail की classroom का नाम क्या रखना चाहते हैं आप कौन सा section है means क्या कि इसमें आप इसको अपने according to naming कर सकते हैं उसके section का नाम रख सकते हैं syllabus wise रख सकते हैं content wise रख सकते हैं आप जो भी है वो आप अपने according to ताकि categorization में और classification में सहुलियत है यह तो otherwise केवल आप अपने name से केवल करेंगे तो हो सकता है कि categorize करने में आपको जो आप अर्धाइब भी करेंगे तो आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा तो कोशिश यह कीजिए कि जो content है या जो paper wise है paper wise या जो भी किसी particular concern के साथ आप कोई classroom develop करना चाहते हैं तो आप उसका जोड़ी नाम रख है तो आपको classification के लिए और फिर class code आपने शेर कर दिया और student या participants आप जोएंड कर दिया जैसा कि मैंने यहां पे लिखा है good evening today we will learn about google classroom और यहां पे यही देखा जाए तो अब यहां पे यही मांग रहा है कि आप क्या-क्या add कर सकते हैं इसमें कोई इसमें तीन चीज़ आ रहा है google drive means क्या कि google drive से ही कोई content आप लेना चाहते हैं यह भी आप यहां पे introduce कर सकते हैं कोई link आप यह भी लेना चाहते हैं आप यहां पे link शेर कर सकते हैं कोई file जिदि आपके system में पढ़ा हुआ है आप उस file को upload कर सकते हैं और फिर आप माल दिया जाए कि यहां पे हमने किसी file को share अब यहां पे यह कह रहा है कि insert files using google drive या share drives या recent या upload अब यहां पे एक आ रहा है आप देते हो है कि drag files here select files from your device अब हमने suppose कि जिस content को suppose मैंने share किया है आपनों के साथ अभी वे google classroom pptx हमने इसको किये किया open किया अब यहां पे वो add हो गया अब हमें इसको upload करना है अब यह gradually upload हो रहा है अब यह आपने देखा कि यहां पे यह आ चुका है google classroom ppt ads और यहां पे हम इसको अब post का आता है अब यह right अब देखे कि यह already काफी लोग जूड़ चुके हैं यह देखा जाए तो इसमें आप लोग के लिए पहले से इसमें अब इसमें यह इस तरीके से हम लोगों ने जो google slides यह देखे आपको देख रहा होगा कि जो अभी हम लोगों ने जो present किया यह presentation start हो गया हो यह complete presentation है यह presentation यानि कि यह चाहे notification के लिए हो चाहे content के लिए हो चाहे यह केवल किसी student को कोई आप एक previous knowledge को check करना चाहते हैं उससे related हो तो आप need के according to और student के need के according to आप इसको यहां पे upload कर सकते हैं यानि कि जिसको कहते हैं breaking the eyes या जिसको हम कहते हैं learner को किसी खास classroom के लिए learner को किसी खास content के लिए उसको थयार करना और उसके लिए preliminary उसके लिए जो प्रारंबिक जो information है वो information ताकि student का interest बढ़ जाए learning तो आप इस तरीके से first जो content या first information या first जो exciting जो कोई experiences जो आप उनके साथ share करेंगे खास करके usually यदि कोई adolescent learner है या कोई kids है या कोई किस age group का है या किस cultural context का है तो आप को categorize करना पड़ेगा कि कि तरीके का preliminary information share करें ताकि आपके classroom के प्रती बच्चों का interest है वो बढ़ जाए तो यह आपने देखा कि इस तरीके से हमने इसको यह किया अब यहां पर देखा जाए तो यह stream आप यहां पर Google Classroom यह चार आप यह देखते होंगे कि एक stream दूसरा classwork तीसरा people और चौथा grades यह और यहां पर यहां पर यहां setting है तो आप देखे कि इस classroom के setting को तो यहां पर पहले से हमने class details में Google Classroom workshop class description section A room number one और इस तरीके से class code यहां से भी आप जान सकते हैं जहां पर T5 JV DLF stream student can post and comment हमने यह कर दिया है यहां पर देखें यहां पर एक option है कि student can post and comment यानि कि post भी कर सकते हैं comment भी कर सकते हैं अब यहां पर दूसरा option यह भी है कि student can only comment यह आपको depend करना है कि आप किस तरीके की liberty देना चाहते हैं और only teachers can post क्योंकि एक यह आप देखा जाए कि एक बिल्कुल एक democratic आपको यह करना चाहते हैं तो आप को एक right देना पड़ेगा student क्योंकि ताकि student post कर सके comment भी कर सके आपको लग रहा होगा कि केवल एक हमें information देना है student के feedback की कोई ज़रुरत नहीं है तो आपको केवल only teachers can post or comment और जहां के multiple teachers होंगे multiple teachers को आपको यह एक authorize करना पड़ेगा क्योंकि इसमें आपने देखा होगा only teachers भी है यानि कि आप बहुत अधिक teachers को भी एक से अधिक teachers को भी आप इसमें और classroom on the stream show condensed notification यहां पर देखिए एक दो तरीके का है एक तो show attachment and details जो भी आप upload करेंगे यह attachment भी दिखेगा show condensed notification और hide notification यानि कि इन तीनों options में से किस तरीके से आप अपने classroom को organize करना चाहते हैं यह यह है और फिर show deleted items अब यहां पर देखिए अगर पर हमने show deleted items जैसे हमने यहां पर change किया यह यहां पर देखते हूँनगे यह save का option आ रहा है यह हम ऐसा करेंगे क्योंकि पहले से हमने set एक दूसरे तरीके से क्या हुआ है कि हमने अभी show deleted items मैं यहां पर option मैंने change किया है यहांप error waip मैं इसको पुराने कंडिशन में ही ले जा रहा हूँ और इसको मैं सेव कर रहा हूँ अब इस तरीके से यदि देखा जाए तो आपके सामने ये एक स्ट्रीम का आप्शन है और अब स्ट्रीम में आप समझ गया हूँगे कि यदि कोई नोटिफिकेशन शेर करना हो आपको कोई content upload करना हो आपको कोई audio video lecture upload करना हो आपको जो भी upload करना होगा वो आप screen के थ्रूँ आप ये कर सकते content फिल classwork जो है अब यहाँ पर यह दि देखा जाए तो हमारे लिए एक बहुत important part है कि जैसे आप classwork करते हैं यहाँ पर आप देखिए कि एक गूगल calendar भी है यानि कि आप इसको date wise आप इसको plan कर सकते हैं कि कि किस date में हमको क्या करना है किस date का क्या यह होगा कब हम आज करके classroom के exposure के लिए या जह हम lecture देंगे उसके learning के लिए कितना time रहेगा assignment का क्या होगा आपने यहाँ पर देखा होगा तो जैसे हमने Monday 15 को questions Google classroom का assignment introduction यह सारा completely इसमें यह detailed है और इसको हम access कर सकते हैं यह आपके लिए एक बहतर option है Google calendar का जिसमें इसको time oriented और date oriented और day oriented इसको गना सकते हैं और इसके साथ साथ जो यह सबसे important इसका फीचर है वो यह है create अब इसमें आप assignment create कर सकते हैं आप इसमें देखें कुई assignment आप दे सकते हैं आप इसमें question दे सकते हैं आप कोई materials share कर सकते हैं और जो भी कोई post आपने पहले आपने यह किया था उस post को आप फिर से reuse कर सकते हैं इतनी सारे portion या option है और इस option को यह हम देखे एक एक करके को हमें पता चलेगा कि किस तरीके से जैसे हम लेते हैं assignment कि किस तरीके से हम assignment का यह करें अब assignment का title क्या होगा माल यह जाए कि assignment का title है introduction to introduction to instruction में आपने देखा हुआ कि यहाँ पर optional है instruction में आप यह भी दे सकते हैं कि आपको इसको किस तरीके से करना है या नहीं करना है किस तरीके से करना है तो मुझे लगजा है कि बहतर होगा कि आप instructions यूँ optional है लेकिन आप instruction को प्लेर कर लिजेगे तो आप instruction को यहाँ पर डाल सकते हैं कि किस तरीके से इस assignment को complete करेंगे या इस assignment को किस तरीके से वो पढ़ेंगे कि इसमें क्या-क्या जो पार्ट है इसमें focus करने के लिए है और कौन-कौन सा पार्ट को विशेश ध्यान देने के लिए है इस तरीके से यह instructions का पार्ट है इसके बाद देखा जाए यहां फिर से यह देख रहा है कि यह मांग रहा है कि गूगल ड्राइब से आप क्या कोई assignment आपने गूगल ड्राइब में आपने कुछ save करके रखा है या कोई ऐसा assignment है जो आप लिंक के मादिम से provide कर सकते हैं या फिर system में कोई आपने file save कर रखा है तो file के मादिम से और या फिर हमने YouTube के मादिम से यहां पर यदि हम देखें कि YouTube का option यदि हम यह करें YouTube का करें और यहां पर यहां पर देखा जाए कि Google Classroom से related है Google Classroom से related हमने सर्च किया कि ताकि हमें पता चल जाए कि हम कौन सा content को यहां पर upload करेंगे उस assignment के लिए अब यहां पर हमारे साथ बहुत सारे option है अब यहां पर है कि Google Classroom कुछ वीडियो ऐसे हैं कि जो हिंदी में available है कुछ वीडियो ऐसे हैं कि जो English में available है तो अब हमें यह decide करना है कि हमारा purpose क्या है हमारा purpose ऐसा है कि वो दूसरी भाशा में भी Google Classroom को समझें या हमारे लिए यदि learner इसा है कि उसको केवल सपोज English ही समझ में आती है तो हम English option चूच कर लेंगे option पे हम ऐसा नहीं कर सकते कि हम कोई भी link यहां पे upload कर देंगे सबसे पहले आपको पहले से एक planning करना पड़े कि हमें assignment में ये वीडियो हमें upload करना है ऐसा नहीं कि हम यहां पे आ करके decide करें क्योंकि आप आज ए बेटर रिजल्ट चाहते हैं तो आपको सबसे पहले आप कोई भी ऐसा वीडियो upload मत कीजिए कि जिसको आपने शुरू से लेकर के अन तक आपने देखा नहीं हूँ आपने analyze नहीं किया क्योंकि कभी कभी होता है क्या कि हम बहुत हरबड़ी में होता है और हम एक ऐसा वीडियो upload कर देते हैं कि जिसका accent आपको समझ में नहीं आ रहा है कुछ ऐसे foreigners के भी वीडियो इसमें available हैं कि जहां पर आपको लग रहा है कि हमारे learner को ये accent ही समझ में नहीं है कुछ ऐसे हैं कि जो Hindi में तो Hindi में भी कुछ ऐसे learner हैं कि जो Hindi और English में थोड़ी बहुत command है है दोनों में command है हमें ऐसा देखना चाहिए क्या कोई bilingual है यदि हम ऐसा देखेंगे कि English बिलकुल नहीं समझ में आती है तो हम Hindi वाला means क्या कि यहां पे upload करने के अपिक्षा जो सबसे अधिक importance इस बात का है कि आप सबसे पहले assess करें आप सबसे पहले evaluate करें कि आपके learner के लिए कौन सा suitable यह सबसे importance है तो हम माल लिया जाए कि हम एक ऐसा यह video select करते हैं और यहां पे आप देखती होंगे कि आप यहां पे add का option आता है और हमने इसको add कर दिया अब यह जैसे ही हमने add किया और इस add करने के बाद अब यहां पे suppose कि कोई documents हम upload करना चाहते हैं इससे related या इसके संदर्म में कुछ हम करना चाहते हैं या कोई और slides यह करना चाहते हैं या कोई sheets हम इस पर upload करना चाहते हैं या कोई drawings हम यह करना चाहते हैं और या कोई Google Forms में हमने कुछ design किया हुआ है हम इसका हम यह दिक करते हैं तो आप देखिए यह हमारे लिए कोई हम सपोज एक option चूश करते हैं अब यहां पर देखिए कि हमने एक video suppose upload किया था और उस uploading के बाद अब हम usually क्या करते हैं कि हमारे पास यह एक वहतर बहुत अच्छा feature है आप उस video को सबसे पहले आपने देखा हुआ और आप उस से related आप यहां पर questions आप डालिए तो suppose कि सबसे पहले मैं यदि यह कहता हूं कि यह डालता हूं पहले इसका हम नाम रख दें कि गूगल classroom assessment learning assessment learning assessment अब यहां पर आपके पास यहां पर दिखिए कि बहुत सारे option है अब आप यहां पर short answer में दे सकते हैं आप paragraph में दे सकते हैं आप multiple choice में दे सकते हैं क्योंकि short answer आप select करते हैं suppose तो आप यहां पर question आपने डाल दिया ही what do you mean by LMS अब यहां पर देखिए यह option है required का यदि आप इसको required करते हैं यहां पर तो each and every student को इसका जवाब देना ही पड़े और यदि वो जवाब नहीं देता है तो फिर वो submit ही नहीं हो पाए तो इसलिए यह हमारे लिए बहुत important है कि अब यहां पर what do you mean by LMS यह हमने किया अब अब option two हमने यहां पर plus option है अब यहां पर option one अब इसमें हमने यहां पर एक आपने देखा होगा कि जैसे हमने required किया यहां पर यहां अब्यूं के सब्सकरा ह वी हा था कि दि DO len に इしょう कि अजिगों स्कूर्ण दिग्टिंग का शे दिग्या एंट विसकुन के बड़ाति पह्त प्रज्टिंग्ट है कर्वाइ है को इस तरीके सें हम इसको यह कर सकते हैं और यहां पए देखिये माल लिया जाय कि हमने चार उप्षन दिये और चार उप्षन दिये के बाद अब आप यहां पर देखिए यहां पर यह पूछ रहा है कि आप रेकॉाइड यह दि रखना चाहते हैं इसको रेकॉाइड कर दीजे यहां और इस तरीके से आपने different options आपने इस तरीके से आपने यह क्या है अब यह आपने इसको send कर दिया अब यह send यह वाया देखिए यहां पर आप इसका link भी आप यह कर सकते हैं जैसे हमने यह link लिया और इसको हमने copy कर लिया suppose हमारे पास चुकी email id बहुत लोगों के नहीं है हमने इसको copy कर लिया है और इसको हमने इसको हमने एक हमने इसको post कर दिया है अब इक इस link form में यह आ गया है यहां पर क्योंकि already किसी का email id नहीं था तो हमने इस तरीके से हमने किया आप जब हम इसको खोलेंगे तो definitely अब हमारे सामने यह एक इस तरीकी का google classroom learning assessment आ जाता है जिसमें आपने देखा कि जो read से required लिखा हुआ है और what do you mean by LMS, LMS stands for this और इसके बाद फिर आपको यह learning management system यह आपको इस तरीके से आप से submit करेंगे यहां पर यह लिखा हुआ है कि आपको यह answer देना पड़ेगा क्योंकि वो भी एक learning management system इस तरीके से हमने डोनों का answer suppose दिया हुआ है आप लिखा हुआ है है और इसको ग्रेड प्रदाम कर सकते है दूसरा classwork का जो एक function है assignment हमने देखिया quiz cons यह देखिए बहुत important aspect है इसका यहां पर यदि आपने देखा होगा कि गूगल क्लास्रूम मैनेज्मेंट सिस्टम अब यहां पर देखिए कि यहां पर point जो है यह आपको decide करना पड़ेगा कि आप कितना point देना चाहते हैं क्या आप कोई date decide करना चाहते हैं तो आप यहां पर date कि आज suppose कि आप बाइस तारिक तक या तैस तारिक तक कोई assignment देना चाहते हैं तो आपको date or time देना पड़ेगा यानि कि वो notification में चला जाएगा कि आपको इतने से इतने date तक और इतने time तक आपको यह quiz आपको और इसके कितने points यह कितने grade हैं यह आपको देना पड़ेगा आप इसको change भी कर सकते हैं और इसको आप यह दी देखें तो एक title आपने यह रखा है और अब आप यहां पर यह दी quiz को यह दी आप create करें तो अब यहां आपने देखा होगा कि assignment में जो portion है इसमें देखें कि खास करके आप paragraph करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि आप simply paragraph दे देंगे और उसको कहेंगे कि आप इसको assess कीजिए आप इसको पढ़िए फिर आप इसका critique लिखिए short answer के form में paragraph के form में multiple choice के form में drop down आप इसमें देखें कि इतने सारे options है कि मैचिंग करने के लिए आप इसको दे सकते हैं लिएर स्केलिंग के मातिम से यानि कि इतने सारे option assessment के हैं quiz को design करने के हैं कि यह बहुत ही बहतर प्लेटफॉम है जिसके मातिम से आप यह कर सकते हैं आप यहां लिखा गया कि आप यह अपने फिर लिख दिया एक कॉपी कर लेते हैं का अपकी मेर्लिंहें मनेजमेंटर्सिंट अपतर्स्ट्रम और ओ思 thrill learning management system इसमें आप ये copy कीजिए और इसमें option आप डालते जाए suppose आपने ये management system अब एक आपने suppose कि आप learning management कर दिया आपने यहाँ पर किया आपने cable learning system कर दिया आपने यहाँ पर नन कर दिया अब यहाँ पर यहाँ पर आप जो सबसे important part है कि यहाँ पर answer की आप इसको required कीजिए क्योंकि यह mandatory question है हमने suppose यह कर दिया है अब यहाँ पर answer की अब आप इसमें जो इसका जो क्या है आपने किया कि learning management system आपने इसको किया और यहाँ पर माल लिया जाए कि हमने इसको 10 marks दिया है अब यहाँ पर हमने इसको done किया अब यह learning management system यह अब इसको हमने क्या किया कि अब हमने answer की भी इसमें already हमने दिया कि इस answer को जो भी right click करेगा उसको 10 points मिलेंगा अब इसके आधार पर हमने क्या कि यहाँ पर अब इसको हमने send किया और send हम through email के थू? through link के through हम किसी इभी तरीके से कर सकते हैं जैसे हमने हमने यह इसको copy कर लिया और इसको हमने फिर से suppose यह screen में जा करके और हमने suppose कि मैं चाहता हूं कि सब औह यह दीखे इस type setup को इसको क्लिक करेगा तो अब यहां पर इसको लर्णिंगमिनियुन और सेमगें अब हम इसको यहां पर वो जो स्टूरेंट है, इसको विव स्कोर भी दीख सकता है, कि रहा है अब देखें यहां पर लग रहा आप research के students को पढ़ा रहे हैं, आप even की इसमें बहुत अच्छा ये, इसको mini model भी कहा जाता है, आप बहुत अच्छा question design कर सकते हैं, और आप student का, आप online assessment कर सकते हैं, आप इसके answer की को, आप इसमें build करके, आप इसको बहतर तरीके से ये कर सकते हैं, तो आपके लिए देखा जा हैं, आप इसको assessment कर सकते हैं, आप बच्चे को immediately feedback मिलता है, इवन की आपको जरूरी नहीं है कि जैसे ही आपने answer पहले से feed कर दिया है, तो automatically जैसे वो click करेगा, और clicking के बाद वो just अपना score देख सकता है, और score देखने के बाद उसको आप समझे कितनी खुशी होगी, या फिर उसको ये feedback मिलेगा कि हमें ये modification की सब्सक्राइब, तो learner को immediately feedback देने के लिए ये जो classroom का जो एक वो है, तो कितना अच्छा ये एक platform है, तो आप इस तरह के से आप एक formal test भी कर सकते हैं, एक formal assessment भी कर सकते हैं, आप इसको grading भी दे सकते हैं, और खास करक एक term and examination आपको लेने में जड़ी कफी चार्ट हो, लेकिन आप इसको जो continuous assessment है, continuous assessment के लिए तो बहुत ही एक बहतर एक platform है, जहांपे आप learner को आप ये कर सकते हैं, फिर इसी तरीके से questions का option है, आप question यहाँ पर डालिए और उसके बाद फिर questions में भी आप देखिए कि किस तरीक आप ये करेंगे, जैसे आपने multiple choice देखा, जितने कितने भी आप options दे सकते हैं, आप इसके pointing दे सकते हैं, आप इसके grading कर सकते हैं, आप इसको date दे सकते हैं, कितना ही date तक इसको submit करना है, तो आप student को time-based learning करवा सकते हैं, और इस तरीके से उसको ये रहेगा हमीसा किनके notification के म माध्यम से जाएगा, और समय recorded होंगे, ऐसा नहीं होगा, कि student कहेगा कि नहीं मुझे सूचना नहीं मिले, या आप भी suppose कोई सूचना मिस हो गई, तो student भी कहेगा कि नहीं सर, ये सूचना नहीं दी गई ती, क्यूंकि आप अपना record देखी से, तो इस तरीके से ये बड़ा transparent ह है, और जो इसका जो सबसे beautiful part है, वो एक जो stream के माधिन से हम content को share करें, या हम assignment में भी content को share करें, और उस content के आधार पे हम question answer हम बच्चों से लेंगी, और वो चाहे paragraph के form में हो, चाहे वो short answer के form में हो, चाहे वो multiple choice के form में हो, चाहे वो matching के form में हो, तो जितने भी तरह के जो एक ideal जो आजकल के question papers होते हैं, उसमें कोशिश की गई है कि इसको embed करने के लिए, तो यह एक बहतर LMS है, एक बहतर learning management system है, जिसके माधियम से आप एक online और एक smart class को आप लिए कर सकते हैं, तो इस तरीके से यह दिदी देखा जाए, तो एक बहतर एक आपको platform provide करता है, अब पेपल में देखिए, यहाँ पे teachers का और student का यहाँ पे दिख रहा है, हमें एक साथ हमें दिख जाता है कि कितने student available हैं, कितने अब यहाँ पे देखा जाए, तो हमें एक साथ हमें आप देखने में बहुत आसानी ही हो जा रही है, हमारे class में इतनी available हैं, अब हमारे आपके पास एक अच्छा रिकॉर्ड बना हुआ है, जिसको जब चाहे तब आप इसको देख सकते हैं, इसका सबसे बड़ा एक बेनफिट ये भी है, आप इवन की आप देखिए, कि जैसा कि मैंने राखी अगरवाल जी के उस पे क्लिक किया है, तो इमेल स्टूरेंट आप प क्याने का मतलब यह है कि यदि आप चाहें, तो ग्रुप इमेल भी कर सकते हैं, और आप यदि किसी लर्नर का यदि कोई क्या आपको लगता है कि उसके लिए यदि हम ग्रुप में पोस्ट करेंगे तो उसके लिए एम्बारसमेंट नहीं हो, तो हम उसके प्रेटफॉर्म हो, उसमें कम से कम लर्नर और टीचर्स का यदि कोई परसनल एक कंटेंट और इंटेड यदि कमिनिकेशन है, यदि उसको लर्निंग में कोई मुल्टिपल टीचर्स इसम Battery से क लांग यहां से कमिनिकेट कर सकते हैं कोई पटिक्टिक्लर, सग्टोम हो सकते हैं जैसे हम जानते हैं कि एक मालिया जाए कि कोई लर्नर खेंटर और बाहरा कोई टीचर ऐसा है कि जिनका introduction part बहुत अच्छा है वो विशय प्रवरतन बहुत अच्छा करते हैं वो classroom में एक हास करके जो set induction जिसको कहते हैं जिसको introduction to introduction skills जिसको कहते हैं वो skill बहुत जबरदस्त होता है तो आप चाहते हैं कि हम चार लोग मिल करके कि मान लिया जाए कि हम उनको statistics पढ़ाना है अब आप इस तरीके से एक मरेडिपल teachers मिल करके जिसको real cooperative teaching and cooperative learning कहते हैं तो हम एक कर सकते हैं है कि इस में आपने देखा कि अब इसमें इसमें आप इनका particular email ID आप टाइप और इमेल आप इसमें डाली और particularly उनको चला जाएगा उनकी email पर confirmation के विए और फिर वो जोईन का option क्लिक करके इसको जोईन कर सकते हैं तो इस तरीके से यह भी देखा जाए तो हमारे लिए एक बहुत ही important एक एक यह एक platform प्रदान करता है कि जिसके माध्यम से हम एक online चुकि no doubt physical classroom situation को तो यह replace नहीं कर सकता है लेकिन कहां पर इसकी जरुरत है जहां पर learner अपने नीड के according to learner अपने personalized experience के according to जब उससे लर्णिंग की यदि सपोर्स जरुरत पड़े मालिया जाएक कोई class चूट गया तो आज के डेट में तो हम प्रतेक teacher से एक request करेंगे कि जिस विशय के आप specialize जाएं जिस विशय पर आपकी बहुत अच्छी पकड़ है तो आप अपना एक Google classroom क्रेट कीजे और आप उसमें जो सबसे important part यह है कि आप एक quiz frame करके आप assignment बहुत अच्छे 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 प्रेम करके आप reflective level के questions frame करके आप बच्चों को एक नई दिशा में उनके learning को आप प्रमोट कर सकते हैं तो इस तरीके से आपने देखा कि यह people में यह teachers और student का यह यह grades का है means क्या कि जब हम इस grades को click करते हैं तो अब आप यहां पर देखेंगे तो देखिए यहां पर एक हमारे सामने में चार्ट आ गया है कि किन लोगों ने इसको किया है और कौन लोग miss कर गए क्योंकि already हमने यहां पर date जो fix किया वा था वो जून 15 फिक्स किया वा था तो already क्योंकि जून 15 टाइम बीच गया है तो इसमें सभी लोग इसमें एक missing option आ रहा है और इसमें देखिए कि डॉक्टर श्रीकान सर्मा जी ने किया है लेकिन उनमें आ रहा है option कि done late तो हम यहां से categorize कर सकते है कि किन्हों ने इसको किया है on time किन्हों ने नहीं किया है तो आपके लिए कितना अच्छा होगा कि आपको इसी प्रेटफॉर्म कर नहीं जाएगा कि कि इतने बच्चों ने कब किया यह आपके लिए बहुत important जाए तो इस student के achievement को जानने के लिए आपके लिए एक बहतर एक option जाता है और एक जो सबसे important part है कि आप Google इसमें प्ले स्टोर में जाकरके आप खास करके जैसे एक मैं एक खास करके वीडियो मैं दिखाना चाहता हूं आपको जो इसी में मैंने कभी इसमें अप्लोड किया था पेज वाड़ वीडियो माटिरियल तु दिस अब आप यहां पर देखें कि यह जो स्क्रीन जो रिकॉर्डर है जो स्क्रीन रिकॉर्डर है इस स्क्रीन रिकॉर्डर के मैं से अब यहां पर मैं आपको एक शायद हमारे इसको देख रहे होगे एक स्क्रीन रिकॉर्डर का एक आपको दिख रहा होगा हमारे आउस्तै को पर यह इसी सी रिकॉर्ड किया हुआ है मिन्स क्या क्या कहने का मतलब यह है, कि आप उस्क्रीन रिकॉर्डर से आप किसी भी और आप अपने वीकॉर्ड कर सक्कते है देकिं éléments यह बहुत आसान है इसको करने को अब देखिए जैसे मैंने प्रीक दिया है इस तरीके से आप के लिए बहुत अच्छा है आप अपनी तरीके से इसको आप अपनी तरीके से कस्तमाइज ढूए में आप अपनी जुरुरत के अनुसार आप स्क्रीन रिकॉर्डर के मार्दधन से आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और उस रिकॉर्डिंग को आप IMMEDIATELY अभूर कर सकते हैं इसमें बहुत सारी आपको एडिटिंग नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि आप सपोज कि आप एक प्रफेशनल की तरह जागी, आप उसे बनाएंगे तो हो सकता है, कि आपको वीडियो एडिटिंग में काफी एक्सपर्टीज की जुएत पड़ेगी, आपको काफी उसमें शक् आपको आपको एक यह प्रेटफॉर्म इतना एक बहुत आसान है यूज करने में, एक बहुत इसमें कॉंप्लिकेस ही नहीं है, इसमें खास करके गूगल के जितने भी सर्विसेज हैं, उनसे एक का इंटिग्रेट और कन्वर्जन्स के मॉडल पर यह बेस्ट है, तो एक यह बहतर अपॉर्चुनिटी देता है आपको, और खास ही खास, यदि देखा जाएं तो आपके Google Drive में जो भी material आपने सेव किया है, या Google और जो सेव किया है, वो उसको भी आप बच्चों को अप्लोड करके यूज कर सकते हैं, और जो भी आपने material यहाँ पे आपने जो अप्लोड किया है, वो अलड़ी Google Drive में सेव हो जाता है, तो means क्या, कि वो एक किसी भी समय में आप उसका एक बहतर उप्यों कर सकते हैं, तो अदर्वाइस क्या होता है, कि आपके सामने आपको कहीं कोई lecture देना है, या आपको कहीं किस कोई site करना है, कोई ये lecture आपको सुनना है, और आपको उस समय में आपको मिल नहीं रहा है, तो आपको पता है, कि हमने Google Classroom में इस तो इस तरीके से एक बहतर अपार्चुनिटी देता है ये Google Classroom, जो कि मुझे लग रहा है कि इसको जिनको mobile चलाने आता है, जिनको एक Gmail या फिर email जिनको करने आता है, compose करने आता है, जिनको send करने आता है, मतलब वो activities जिनको आता है, वो activities आसानी से करने वाले लोग Google Classroom को बह सबसे बहतर पार्ट ये है इसका, कि कुछ सावधानिया आप को बरतनी होगी, कि आप कौन सा content आले, आप कैसे डाले, आप किस तरीके से questions को design करें, किस तरीके से questions को रखे, reflective questions कैसे होने चाहिए, critical questions कैसे होने चाहिए, यानि कि जो cognitive domain के जितने की levels है, चाहे जिसको हम सबसे यो lower level को knowledge level काती है, यो memory level, यानि कि memory level की questions, या फिर understanding level की questions, जिसको अब वो धात्मत प्रश्म काती है, understanding level की questions, फिर यदि देखे जाएं, तो application level की questions, यानि कि अनुपरयोग करने वाले, अनुपरयोगात्मत questions, यानि कि जैसे बच्चे को एक example दें, और example के मार्यम से कहें कि हम आपको बताना है कि इसमें कौन सी theory reflect हो रही है, तो इस तरीके से योई देखा जाएं, तो आपने कोई एक formula दिया और उस formula के आपको आपने रिखा कि इसका different applications लिए, तो इस तरीके से knowledge, understanding, application, analysis, यानि कि विशलेशनात्मत question आप दाल करके आप उनको assist कर सकते हैं, उनको practice सकते हैं, analytical questions को respond करने में, और synthetic questions और synthetic के बाद-बाद जिसको कहते हैं, evaluatory questions या जिसको हम reflective questions भी कहते हैं, तो इस तरीके से आपके साह, आपके लिए देखा जाए, तो class work में इतने सारे options हैं, इस options के मादिन से आप एक रहतर learning को manage कर सकते हैं, teaching को manage कर सकते हैं, और learner centric teaching कर सकते ह सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं, कि teaching बहुत ही successful तब तक नहीं होगा, जब तक teaching के successful का parameter वही है, कि learning कितना हुआ है, और learning जब तक managed नहीं होगा, तब तक हम यह नहीं कह सकते हैं, learning को भाश करने, मुझे लग रहा है, कि एक कम समय में, आप लोगों से communicate करने की कोशिश की गई है, और हो सकता है कि आपको इसके जितने भी एक philosophical और जो जो practical aspects है, वो आपको जाने का मौका मिला है, तेंक्यू, तेंक्यू बेरे मुच्छ मित्रों, अभी एक दो लोगों ने कुछ प्रश्न किये थे, तेंक्यू अपने प्रश्न पूछने आप लोग, अभी अपने पास समय है, पास मिनट का, प्रश्न है क्या किसी का? पर मोबाइल में वीडियो शेयरिंग का ओप्शन नहीं लिखाएंगे, तो आप जब उसमें भी आपको लिंक और आपको यूट्यूब और इस तरीके से आप को गूगल ड्राइव, वो सारे ओप्शन आपको मिलते हैं, तो वहां से आप कहीं से यूट्यूब का कॉपी, आ आपको सबसे पहले आप गूगल इस पे जैसे आप कॉपी कर ले पाते हैं, यूरल कहीं का भी? यूरल कॉपी कर लेंगे, यहां पर आप से सम्धिंग जहां पर लिखा हुआ है, जैसे आप स्ट्रीम को ग्लिक करेंगे, तो से संथिंग जैसे ही है, तो उसको आप वहां पर यदि आप थोड़ा सा प्रेस करेंगे स्क्रीन को, तो प्रेस्ट का उप्शन आएगा, और उस प्रेस्ट करेंगे, जैसे कि आप जो क्विज है, या जो आपके क्विश्टन से है, आपने दिखा है कि आप बच्चे को एक grading दे सकते हैं, उनको marks का पता चल सकता है, आप उनको grade दे सकतते हैं, कि कि तो आपके subjectivity भी zaj Halvin करता है कि आप उसको नुम्रिक ग्रेवरिड में दे या आप उसको केवल अलफाविटिकल ग्रेवरिड में दे आप यह कर सकते हैं, और Google form में भी बहूट सारे ऐसे options हैं, जिसमें कल भी आपको एक G Suite पे आपनों का workshop है, जिसमें आप particularly, मैंने उनको कहा है कि जो certificate generation का और इस तरी के से जो process है, जिसमें उस grading को, हम उस grading के अमादिम से हम एक certificate generate भी कर सकते हैं, तो वो भी एक अच्छा option होता है Sir, one question please Yes, हाँ, बता है Hello, Sir, पूशे चाहिए जैसे के अभी आपने बताया है कि हम video upload कर सकते हैं through YouTube, तो suppose कोई video हमने already select करके हमारे system पे saved है, तो can we link that particular video through Google classroom? आप, बिल्कुल कर सकते हैं, जैसे मैंने किया है, जैसे एक जैसे कि जैसे file आपको select करना, जैसे आपको आता है कि उसमें देखते होंगे आप, कि उसमें जैसा कि मैं आपको अभी एक मेरे screen कि आप देख पा रहे होंगे, तो एक जैसे जैसे एक message something और किया, और यहाँ पे add, आप देख पा रहे होंगे add, अब यहाँ पे देखी जैसे एक file लिखा हुआ है, यहाँ पे, अब यह file को मैंने click किया, file को जैसे मैंने click किया, अब यह खुद ही कह रहा है कि select files from your device, okay, it means only file we can select, yeah, yeah, definitely, अब यहाँ पे बना सकते हैं, अब बिलकुल, बिलकुल, इसे हिंदी पे बनाश के लिए हमें क्या करना होगा? आपको हिंदी पे बनाश के लिए क्या रहा है? language कहा से select करनी बहुत है, hello, आप क्या पर कह रही है? हाँ, मेरा प्रशन है कि हम इसे हिंदी के बनाश करने के लिए जो हमारा question and answers है या quiz है तो उसके लिए हमें language नाश से select करनी पड़ेगी आपको आप जब देखते होंगे कि यहाँ पर आप हमारे बोड को यह देख पा रहे है आजी देख पा रही हूँ आँ, देखे, यहाँ पर एक English है अब यहाँ पर suppose कि हमारे लिए देखे, यहाँ पर हमने upload किया है जैसे Hindi Google Input Tools जी जी जैसे आँ अलो हेलो हलो आवाज आ रही है आपको हलो इसको select करते हैं suppose यहाँ पर देखिए अब मैं share कर रहा हूँ मेरी आवाज नहीं आ रही है मेरी आवाज आ रही है आपकी आवाज आ रही है यह देखिए मैंने आप select किया है अब आप देखिए होगे कि क्योंकि हमने यहाँ पर हिंदी गूगल इंपुट भी हमने डाउनलोड किया हुआ है और हमारी सिस्टम में है अब मैं हिंदी में टाइप कर रहा हूं जैसे जैसे तो सब्सक्राइब फ्रेश हो रहा है यह आपको एक क्लास्रूम जो आपने डेवलब किया है उसका क्लास कोड वही रहेगा और वही क्लास कोड के माधियम से आप बच्चों को एड कर सकते हैं क्योंकि क्लास तो हमें इसा चेंज नहीं होता रहता है ना क्लास्रूम जोड़ी आप क्रेट करने होंगे तो फिर नया और जाएका जी यह पुराना क्लास है तो आप यह ईपाइव जेवी डीलेफ इस गूगल क्लास्रूम का कोड यह रहेगा ही रहेगा तो क्योंकि अन्डी अप घलिखा होगा गूगल प्लिंदी में जी सर, जी सर, आपट इसको कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, थैंक यूवेरे माज़ी, धन्यबाद प्रफेसर, जी, जी, अर्खाइव का उप्शन आप बताने के लिए कह रहे थे, तो आर्खाइव का उप्शन मिस हुआ है, वो प्लीज बता दीजेगा, एक मिट, जी, राजिंदर पांडे सर, जी, समय हो गया, सर, पर करें, समय हो गया, अब बिल्कुल, तमाथ्य के और लई है, आच्छा, तीक है, अभी मैं इसको एक आप लोग जो भी करेक्टेड हैं, उसको मैं यह आर्खाइव का उप्शन मैं आपको अभी यह करके बेज दूँगा, ठीक है, ओग, अब मैं आज के सत्र को सांती की तरफ ले चलते हैं, मैं निवेदिन करता हूँ, प्रफेसर पौन कुमार सर्मा जी से, की सर आज क्या धनलबाद व्यापन करे, प्रफेसर पौन कुमार सर्मा सर, सर, हैं क्या मीटिंग ने हमारे साथ? हाँ, मैं हूँ, राइंदर जी, जी सर, जी सर, धन्यवाद रजनी, तुमने बहुत बिस्तार से और साधरन पद्धती से गूगल क्लास को कैसे क्रिएट किया जाए, उसके जो अनेक प्रकार के आयाम है, उनको समझाना का प्रयास किया, तो मुझे लगता है कि, आज हमारा तीसरा व्याक्षान था, इस कारशाला का चौथा, दो आज हुए, मेरे पास कई प्रतिवागियों के फॉन आये, और उनमें से, मैं समझता हूँ, शाद दस वारे लोगों के तो आये होंगे फॉन मेरे पास, और उनमें से यही कहा कि, सर, इनमें से कुछ ने पहले भी अटेंड की हुई है, कारशाला है, तो उनमें का कि, सर, इस कारशाला का जो वैशिष्ट है, वह यह है कि, यहां पर नाकेबल ब्याक्षान हो रहे हैं, बलकि ब्याक्षान के आजहार पर एक्सरसाइज भी करवाई जा रही ह तो मैंने का इसमें हमारा कोई योगदान नहीं है हमारे जो सम्मानित व्याक्षाता है जो स्पीकर्स हैं ये क्रेडिट उनको जाता है हमारा तो इतना बस भूमिका है कि जैसे वो शुक्र कहता है कि योजक जो है वो गुरलव होता है तो हमने इतना कर लिया कि ये जो बिन्दी प्रकार के सुगंधित कुश्प थे इस कारशाला रूपी जो माला है उसमें गूंग दिये बस इतना किया हमने और सुगंधित थे वो अपने आप कर रहे हैं इस कारशाला को तो रहनी आज ये चोथा व्याक्षान था और तुमने बहुत अच्छे से सारी विशे वस्तू को रखा और उस विशे वस्तू का क्रिया रूप में अनुप्रियोग कैसे कर सकते हैं उसको एकली केवल कैसे बनाया जा सकता है ये परसों श्री निवास जी ने भी कल मदू सूजन ने भी आज सुबह इशा मैडम ने और अब आप ने और सन्यूग से कल अखलेश रहने वाला है और कल प्रारम में प्रोफिसर गोवेल सर्थ रहेंगे तो ये जो अच्छी मेरी खालते शायद 9 स्पीकर्स रहेंगे पूरे मिलाकर तो उनके माध्यम से ये एक अच्छी कारिशाला मुझे लगता बन पड़ी है हमने तो ऐसे ही थोड़ा सा सोच लिया था कि कुछ प्रतिवागियों को जो समर वेकेशन हो गई है उनमें अगला सत्र जुलाई में शुरू होने वाला है तो जो क्लासे लगेंगी कच्छाएं लगेंगी उनमें पढ़ाई की विवस्ता क्योंकि अभी कुछ समय तक और दियापन की पद्धितियां हैं उनसे परिचित हो जाएं उनके मित्र रूप में उनके साथ जोवार करने लगें तो रजनी तुमारा बहुत-बहुत फिर वही वाली बात मतब दहने बाद कैसे कहुँदा लेकिन तुम्हें इसने आशिरवाज बद इसी प्रकार से तुम सि प्रकार किया मैं विवाक की और से विश्रिद्याले की और से प्रतिव्यावग्यों की और से आपका आब बहार रेक्त करता हूं राज़िंदर पंडे जी भी वड़ा बिचारे आज पूरे दिन लगे रहे इनके भी वड़े असाइनमेंट्स हैं इनके खुद अपने लेक क कि ये कार्ये हैं और भी कुछ कार्यों में ये संलगने रहते हैं लेकिन आज लगाताल लगवक पौने पांच गंडे से हमारे ही साथ हैं तो मैं राज़नर पंडे जी का भी यदि भी सहायों कि यही सब कुछ करता हैं लेकिन तुर्वी मैं राज़नर पंडे जी का भी धन् कि गई उनका माने नहीं है प्रतिकुल्पति मेडम का विद्यूत विभाग का वाई फाई की जो विवस्ता देखते हैं उन सभी का जो मीडिया की चिंता करते हैं उन सभी का और सबसे ज्यादा प्रतिवागियों का आज 170 तक एक साथ आंकड़ा इस परश किया है तो मैं प्रत गंटे का अपना समय निकाला और इदिपी ये उनके और सिक्षा जगत के लिए ही लाबकारी है लेकिन फिर भी उनकी उपस्तिती के बिना ये कारशाला पूर्णत्व की और बढ़ने में थोड़ा परिशानी महसूस करती हैं उनके सायोग के साथ हम आज 14 दिन शायदम में आज अच्छा बात है कि हमको रोटी बना रहे थे लेकिन कारशाला में थोड़ा हम ये सब अपना जो कैमरा है उसको ओफ कर लिया करें अपना माइक भी आफ कर लिया करें तो थोड़ा अच्छा रहेगा, बाकी तो कोई बात नहीं, हसी कुछी का माहौल रहता है, लेकिन फिर भी स्पीकर का थोड़ा ध्यान बढ़ता है, और जो हम लोगों के पास कोई ना कोई फोन कर देता कि ताब यह हो रहा है, वो हो रहा है, तो हमारा भी जो थोड़ा मन अज कि बश्वास के साथ मैं आप सभी का हाथ जोड़कर आवार करता हूं, धन्यवाद ग्यापित करता हूं, और कल भी दो सत्र हैं, कल भी प्रादे, ग्यारे से एक, ये सत्र हैं, और फिर तीन से पाँच, दूसरा सत्र है, कल जी सूट पर होगी बात हैं, और बहुत सारी जो प्रावलम्स हम प्रिक्टिकली फेस करते हैं, उनके साथ कैसे दो चार हों, उस पर भी कल बात होगी, तो कल उन्हाँ एक बार 11 बजे हम एकत्रित होंगे, और फिर 3 बजे एकत्रित होंगे, इसी आशा और विश्वास के साथ आप सभी का आभार, धन्यवार, नमस्कार. बहुत बहुत नमस्कार और बहुत बहुत हारदी का भार सर्थ, एक आज़नी नमस्कार. ज fällt बहुत बहुत बहुतुत के साथ डती है उन्हाँ यहा चार, एक छीका.